Welcome मेरे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? जी हाँ, राइस स्मार्ट के online platform Rise Smart Hindi पर संजीव आर्य यानी मैं करता हूं आप सभी का स्वागत। और जैसा कि आप सभी को पता है, हम तैयारी कर रहे हैं टीचिंग एग्जाम्स की, तो उसी में जो अभी अपकमिंग एग्जाम्स हैं, जैसा कि आप सामने देख भी पा रहे हैं, आपने थंबनेल में भी देख लिया होगा कि हम जो है तैयारी करेंगे अभी किसकी, हम पेडागोजी से रिलेटेड क्वेश्चंस है जो कि आएंगे भाई हमारे डी ट्रिपल एस बी हुआ, यूपी टेट हुआ, सी टेट हुआ, या फिर हम कहें भाई ई एम आर एस के बारे में मैंने बताया था आपको, उधर से दिल्ली कैंटोनमेंट में जो पोस्ट निकली है उनके बारे में बताया था। मतलब हम एक तैयारी करते चलेंगे, एक अंडरस्टैंडिंग बना के चलेंगे क्वेश्चंस की, जो वेरियस एग्जाम्स में आए हैं उन सभी क्वेश्चंस को लेके चलेंगे। साथ के साथ हम जानेंगे, समझेंगे ट्रिकी क्वेश्चंस को कैसे करना है, कैसे हम चीज़ों को डील कर सकते हैं, समझ सकते हैं। यस, थोड़ी सी भाई मेरे पार्ट पे गड़बड़ हो रखी है, मैंने शायद माइक नहीं लगाया है। आ, एक मिनट, थोड़ा सा मुझे टाइम दे। यस, शायद अभी आपको मेरी आवाज़ जो है क्लियर आ रही होगी भाई। अगर अभी वॉइस क्लियर आ रही है तो एक बार प्लीज़ कंफर्म कर देंगे। हाँ जी, आ, गुड इवनिंग रिंकी यादव जी, कैसे हैं आप? ठीक है, तो भाई आ, जैसा कि भाई मैंने कहा कि हम जो है तैयारी कर रहे हैं सभी टीचिंग एग्जाम्स की, और उसके लिए मैंने अभी ये सोचा कि भाई हमें क्या करें, कि हम सीरीज लेके चले जिसमें हम पेडागोजी से रिलेटेड जितने भी कॉमन क्वेश्चंस हैं अलग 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 जगह से वो उठाते हैं। और जैसे ही कोई वैकेंसी आती है या कोई भी नोटिफिकेशन आता है, और जी हाँ, इस बात को भी आपको याद रखना है कि आप ये मान के चलिए कि जो डी ट्रिपल एस बी है वो बहुत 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 जल्दी आने वाला है और वही जीतेगा जिसकी पहले से तैयारी है। ठीक है जी, मेरी मदर बोलती है, मेरी जो माँ है वो बोलती है कि जो पूर्व तैयारी होती है वो हमेशा काम आती है। तो मतलब यदि हम पहले से ही तैयार हैं, पहले से ही हम प्रिपेयर्ड हैं, और जैसा कि आप सभी को पता है डी ट्रिपल एस बी में दिल्ली सर्विस सिलेक्शन बोर्ड जो है, सबऑर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन बोर्ड जो है, उसके अंतर्गत क्या है भाई, हंड्रेड मार्क्स का आता है अपना पेडागोजी। पेडागोजी कह सकते हैं, लेकिन वहां पर किस नाम से आता है भाई, एजुकेशनल साइकोलॉजी के नाम से। ठीक है, तो हम धीरे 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 तैयारी करते चलेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है भाई, यूपी टेट भी आने वाला है, सुपर टेट भी उसके तुरंत बाद आएगा। ठीक है, क्योंकि पहले ही, हालांकि अब जो मर्जी किसी ने बोल दिया हो, लेकिन पहले ही ये घोषणा हो चुकी है, मतलब कई हजारों में वैकेंसीज निकलती हैं। ठीक है, तो भाई आपको तैयार रहना है, अपनी तैयारी को बिल्कुल बनाए रखना है। और जी हाँ, आप सभी को good evening Suman Sirohi ji and computer महोदय जी, अभी यदि आप हैं तो एक थोड़ा सा मैं कहूँगा कि ये जो फ़ॉन्ट का साइज है थोड़ा सा हल्का सा बढ़ा दें। ठीक है, हाँ सर इसकी प्लेलिस्ट बना दीजिए जी, बिल्कुल प्लेलिस्ट बना देंगे। और मैं लिटरली आपको बता रहा हूँ कि भाई आपको जो है ये क्वेश्चंस जो है आपके एक अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए बहुत यूजफुल रहने वाले हैं। और सबसे पहली बात जो सबसे ज़रूरी बात है वो होती है भाई कंटिन्यूटी। यदि हमने बीच में किसी चीज़ को छोड़ दिया तो आप ये मान के चलिए कि आप फिर से बैक चले जाते हैं। हमें धीरे धीरे चाहे मतलब, लेकिन हमें उसके साथ चलते रहेंगे तो हमारी एक कंटिन्यूटी बनी रहेगी और तभी हम सफल हो पाएंगे। जी शारदा सोलंकी जी गुड इवनिंग, कैसी हैं आप? आ, रजत कुंदन जी, हाँ बिल्कुल इसकी प्लेलिस्ट बनेगी। And Suman Sirohi ji thank you so much for showing this. And सम्यक नमस्कार विजय शोरान जी, कैसे हैं आप? और जी हाँ, आज विजय शोरान जी ने ही मुझे सबसे पहले बताया कि सर सीटेट का रिजल्ट आ गया, क्योंकि मैं थोड़ा अपना काम में लगा हुआ था। ठीक है, तो भाई सीटेट का जिनका भी रिजल्ट आया है, और हो सकता है ना कई स्टूडेंट्स ऐसे हो जिन्होंने भाई दोबारा से एग्ज़ाम दिया था मार्क्स बढ़ाने के लिए। ठीक है, तो भाई आपने देखा होगा बड़ा ही अच्छा एग्ज़ाम आया है। ठीक है, यदि आप में से जिस जिसका एग्ज़ाम आया है और आपका जो बढ़िया वो रहा है परफॉर्मेंस, तो प्लीज़ एक बार शेयर ज़रूर करें। Parvati Solanki ji good evening, and Lalit ji आपको भी गुड इवनिंग। हाँ जी ठीक है, तो भाई करें स्टार्ट। ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। बाकी आपका अगर सीटेट का रिजल्ट आया है और पेडागोजी में कितने मार्क्स आए हैं, मतलब सीडीपी में कितने मार्क्स आए हैं, वो भी आप एक बार ज़रूर शेयर करना। ठीक है जी, चलिए जी, मैं बहुत बढ़िया हूँ शारदा सोलंकी जी। जी अभी आगे चलते हैं फटाफट से। तो मैं वही कह रहा हूँ भाई, ये जो पोर्शन है ना, एजुकेशनल साइकोलॉजी कह लो, टीचिंग मेथोडोलॉजी कह लो, पैडागोजी कह लो, सीडीपी कह लो, जो मर्जी बोल दो, ये बहुत ही वैल्यूएबल है, आप सभी को पता है। तो हमें क्या करना है, इसको बना के चलना है। अरे वाह, राज कुंदरी जी कह रहे भाई आ, पेपर वन एंड टू 123, ग्रेट, है ना, बहुत अच्छी बात है। तो चलिए भाई आ, फटाफट से चलते हैं। ये तो भाई मेरे बारे में आप जानकर करना ही क्या है। ठीक है, ये मैं हूँ, है ना, ये मेरा डिस्क्रिप्शन है। ठीक है, और हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं। ठीक है, चलिए अब भाई फटाफट से चलते हैं प्रश्नों पर। ठीक है, मैं टॉपिक वाइज फिलहाल नहीं लेके चल रहा हूँ, क्योंकि जब हमारा कोई भी पर्टिकुलर एक वैकेंसी आएगी या पर्टिकुलर कोई टेट का एग्जाम आएगा, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से जो उसका एक कंसर्न सिलेबस है हम उसी को लेके चलेंगे। तब तक हम अपनी तैयारी रखेंगे जारी वेरियस टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस को लेके। ठीक है, चलिए जी, अरे 29 30 बोथ पेपर, अरे वाह जी वाह, गजब राजकुंद्री जी। ठीक है, तो मैं ये कहूँगा कि भाई आपका अगर वो है, मतलब आप यदि हमारे Whatsapp या Telegram ग्रुप पे हैं तो प्लीज़ जो आपका जो मार्कशीट आई है वो एक बार शेयर जरूर करना। बड़ा अच्छा लगता है जब सीडीपी में मुझे 30 आउट ऑफ 30 दिखाई देते हैं। ठीक है, सच में लिटरली मेरे मन को बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, मेरे कई स्टूडेंट्स हैं जो लेते हैं 30 आउट ऑफ 30 भी। ठीक है, तो चलिए भाई, चलिए अब फटाफट चलते हैं भाई प्रश्नों पर। आपके सामने सबसे पहला प्रश्न आ ही चुका है, जल्दी से बता दो, what is Piaget's view of schema? Schema के बारे में पियाजे का क्या दृष्टिकोण है, जल्दी से बता दो फटाफट से। शाबाश शाबाश शाबाश, आंसर क्या होने वाला है भाई, जल्दी।
और भाई यदि शेयर वगैरह नहीं किया तो कर दो भाई, थोड़ा सा मुझे संख्या जो है कम लग रही है, ऐसा ना करो, कम संख्या में पढ़ाने का मज़ा जो है ना वो थोड़ा कम रह जाता है। चलो जी जल्दी से बताएंगे, वेरी गुड। और मुझे थोड़ा सा जो लाइक और लाइव में जो डिफरेंस है वो भी नज़र आ रहा है, ठीक है। तो देख लो, अगर आपका मन करता है कि भाई सच में ही आप लाइक करते हैं क्लासेस को तभी लाइक करना, अदरवाइज मत करना, ठीक है जी। जी बिल्कुल। अच्छा सी कह रहे हैं भाई, सी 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 सी, अरे सी ही तो है, ठीक है। क्या लिखा हुआ है भाई, आ, स्कीमा क्या होता है, स्कीमा के बारे में क्या लिखा है, includes both a category of knowledge and the pieces of obtaining that knowledge, ठीक है जी। मतलब जो पियाजे ने क्या कहा है कि भाई हमारा एक मेंटल स्ट्रक्चर होता है, मतलब जो भी कुछ हमें पता है वो सब कुछ मिलकर हमारा मेंटल स्ट्रक्चर बनाता है, ठीक है। और ये जो हमारा मेंटल स्ट्रक्चर है ना, मतलब जो भी हमें पता है, ठीक है, अब इसके छोटे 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 क्या होते हैं भाई, बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं। और ये जो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं इन्हीं को क्या कहा जाता है भाई, स्कीमा कहा जाता है, ठीक है। अब जो हमें चीज़ें याद है और हमने कैसे उनको सीखा है, वो सारी जो प्रोसेस वगैरह वो सब चीज़ें जो हैं उनको कलेक्टिवली क्या कहेंगे, स्कीमा कहा है किसने, जीन पियाजे ने। बिल्कुल सही बात है भाई, option number C is right. आप सभी ने आंसर भाई बिल्कुल सही दिया है, ठीक है। चलिए जी जी गुड इवनिंग काजल झा जी, कैसी हैं आप? एंड ज्योति पंचाल जी आपको भी गुड इवनिंग, आप भी एक बार जरूर बताना कि आप हैं कैसे। सागर रोहिला जी गुड इवनिंग, आप भी एक बार प्लीज़ बताना। सागर जी, सागर जी हमारे मतलब काफ़ी लंबे समय से जुड़े हुए हैं, मतलब बड़े अच्छे वो मतलब स्टूडेंट हैं, ठीक है। तो भाई एक बार ज़रूर बताना कि कैसे हैं आप, और जो ये सीरीज चला रहे हैं हम, क्या आप इसके लिए मतलब तैयार हैं या नहीं है, या कोई और सजेशन है वो आप सब शेयर कर सकते हैं बेधड़क, कोई इशू नहीं है, ठीक है। जैसा आपको उचित लगेगा, जैसा आपको बेस्ट लगेगा वही हम करने वाले हैं जी। मेघा गुप्ता जी गुड इवनिंग। चलिए नेक्स्ट बता दीजिए भाई, सामाजिक तुलना सिद्धांत की परिकल्पना क्या इंगित करती है? What the what does the hypothesis of social comparison theory indicate? Social चलो शाबाश, मैं कुछ बोल ही नहीं रहा हूं। चलिए जी I am all right, आप कैसे हैं जी? मैं बहुत जबरदस्त बढ़िया, ठीक है। इसका आंसर देंगे फटाफट से, शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश शाबाश शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड जी। सागर रोहिला जी मैं बहुत बढ़िया, फर्स्ट क्लास। चलिए जी भाई आंसर सभी को देना भाई, चाहे आप तुक्का लगाएं चाहे जो मर्जी करें, लेकिन आंसर पक्का देना है। शाबाश शाबाश। देखिए चलो पहले आप बताइए, फिर उसके बाद में मैं बोलना शुरू करता हूं। Very good very good very good शारदा सोलंकी बी कह रहे हैं भाई, विजय शोरान, ज्योति पांचाल एंड मेघा गुप्ता सी कह रहे हैं, ललित जी डी कह रहे हैं, कोई ए वाला नहीं है भाई। फिजिकल कंपेयर, अच्छा यहाँ पे ओनली दिख गया आपको, तो ये तो आपको हो गया नहीं, ठीक है, ये तो कंफर्म हो गया जी। काजल झा जी हेलो आपको, हाँ बिल्कुल। तो ये बी है या सी है या डी है, एक बार देख लेते हैं भाई फटाफट से। सबसे पहले तो इस बात को समझ लो भाई, ये जो थ्योरी है, ठीक है ना, आ, सोशल कंपैरिजन थ्योरी, ठीक है, या सामाजिक तुलना सिद्धांत। सबसे पहले तो ये जान लो कि ये सिद्धांत दिया किसने है, और यदि आप में से किसी को पता है कि किसने दिया है तो प्लीज़ नाम जरूर शेयर करें। आ, ये यही प्रश्न शायद पहले भी आया था, इसके जैसा ही प्रश्न, देन इसका आंसर दिया था भाई कीर्ति सिंह ने, मुझे अभी भी याद है, उन्होंने बिल्कुल सही आंसर दिया था। और वो है नाम भाई यहाँ पर, इन्होंने ये थ्योरी दी है भाई साहब ने, इनका नाम है क्या, लियोन फेस्टिंजर, ठीक है, ये इनका भाई फोटो है, ठीक है, जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं, लियोन फेस्टिंजर, ठीक है। अब आप आगे से आपको ये भी याद रखना है कि भाई जो थ्योरी है कौन सी, सोशल कंपैरिजन थ्योरी, मतलब सोशल कंपैरिजन थ्योरी, समझ रहे हैं आप, ठीक है। किसने दी है भाई, लियोन फेस्टिंजर ने दी है, पॉइंट नंबर वन, ठीक है। अब बात यहां पे आती है कि भाई जो ये सोशल कंपैरिजन की बात चल रही है, कहां पे कंपैरिजन कर रहे हैं। यहां पर जो इन्होंने बात की है, जैसा कि मैक्सिमम ने आंसर सही दिया है, जी हाँ राम जी नमस्ते, कैसे हैं आप, नमस्ते अनु त्यागी जी। चलिए जी आप भी एक बार बताना भाई कैसे हैं राम जी एंड अनु त्यागी जी। अब यहाँ पे मैं भाई आपको बता रहा हूँ, जिन्होंने मैक्सिमम ने आंसर दिया है वो सही दिया है, वो क्या है भाई, सी आंसर सही है, ऊपर और नीचे की तुलना या comparison of higher and lower. आप ही अपने आप से देखिए कि भाई जब समाज में आप कंपेयर करते हैं वो किस तरीके से करते हैं, आप किस तरीके से करते हैं भाई। कुछ व्यक्ति ऐसे होंगे, मान लीजिए यहां पर हैं आप, कुछ व्यक्ति ऐसे होंगे जो आपसे ऊपर हैं समाज में, आप आर्थिक दृष्टि से कह सकते हैं, सामाजिक दृष्टि से कह सकते हैं, मानसिक दृष्टि से कह सकते हैं, ठीक है, फिजिकल दृष्टि से कह सकते हैं, शारीरिक दृष्टि से, ठीक है। और कुछ व्यक्ति क्या है, आपसे नीचे हैं, ठीक है। तो भाई पहली बात तो जो कंपैरिजन हुआ वो किस हिसाब से हुआ भाई, अपने से जो ऊपर है और अपने से जो नीचे है उनके हिसाब से। अब आपको ये पता है जो अपने से ऊपर है, मतलब जो हमारे से ऊपर है, उनसे हमें क्या मिलती है भाई, उनसे हमें मिलती है इंस्पिरेशन, ठीक है। साइकोलॉजी ये कहती है कि उनसे हमें इंस्पिरेशन मिलती है कि जब ये व्यक्ति ये काम कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको एक बात बता रहा हूँ भाई, मेरे एक ब्रदर हैं, ठीक है, वो डॉक्टर हैं, तो वो कहते हैं कि भाई जो मतलब जब मैं एमबीबीएस कर रहा था तो जो मेरे उसमें सबसे जो निखट्टू जो मतलब सीनियर था मेरा, मैंने उनका फ़ोटो लगा रखा था दीवार पे, ठीक है। और जब भी सोता था ये सोचता था कि जब ये व्यक्ति मतलब लास्ट सेमेस्टर में जा सकता है तो मैं क्यों नहीं जा सकता, ठीक है। तो मतलब आप समझ रहे हैं, वो सेमेस्टर वाइज ऊपर था, ठीक है। तो जो ऊपर है वो हमें क्या देते हैं भाई, इंस्पिरेशन देते हैं, पॉइंट नंबर वन, ठीक है। और वहीं जो हमसे नीचे है वो हमें क्या देते हैं, वो हमें देते हैं एक प्रकार का सेटिस्फैक्शन, है ना। सुना ही होगा भाई, दुनिया में कितना गम है, मेरा गम कितना कम है, है ना। तो वही बात है भाई कि इन्होंने भी इसी तरीके से कहा कि भाई हम क्या करते हैं, समाज में तुलना करते हैं और फिर हम इस तरीके से अपने जो मानसिकता है उसको बना के चलते हैं। ठीक है जी। चलिए जी अनु त्यागी जी, मैं बहुत बढ़िया हूँ। हाँ, क्या DSSB PRT में सीटेट होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। शारदा सोलंकी जी, आपका तो सीटेट होगा ही, ठीक है ना, क्योंकि आप केवीएस का एग्जाम दे रहे थे तो आपको तो टेंशन की बात ही नहीं है, ठीक है। हाँ, अब आज यदि रिजल्ट आया है और यदि आपने और बेहतर स्कोर किया है दोबारा से एग्जाम देके, तो प्लीज़ कंफर्म करना एक बार, ठीक है। चलिए, <coughs> या किसी और ने भी भाई टेस्ट दिया था सीटेट का और बढ़िया सा रिजल्ट आया तो प्लीज़ बताएंगे, ठीक है। तो भाई यहाँ पर आप समझ रहे हैं, आगे से आपको याद रखना है भाई, दो चीज़ें यहाँ पर आपकी क्लियर हो गई हैं। क्या? पहली बात तो ये थ्योरी दी किसने दी भाई? लियोन फेस्टिंजर ने दी। थ्योरी का नाम क्या है भाई? सामाजिक तुलना सिद्धांत या सोशल कंपैरिजन थ्योरी। और उसके बाद में कंपैरिजन कैसे हो रहा है भाई, जो हमारे से ऊपर है और जो हमारे से नीचे है उनमें हम तुलना करते हैं, और जब तुलना करते हैं तो उससे हमारी एक मानसिकता जो है, मनोवृत्ति जो है वो बनती है, ये है, ठीक है। शारीरिक से कोई लेना देना नहीं है, सामाजिक संपर्क से कोई लेना देना नहीं है, यदि आप भी सोच रहे थे तो, ठीक है। क्या आप सामाजिक संपर्क के हिसाब से देखिए, साइकोलॉजी का सबसे बढ़िया चीज़ यही है कि हमें अपने बारे में ही जानना है। आप अपने से लगा लिया करो, आपको पता चल जाएगा कि हाँ आप कैसे करते हैं कंपैरिजन, आप ऐसे कंपैरिजन करते हैं या ऐसे करते हैं, आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। और आत्म संयम से हम तुलना करते हैं, कौन संयमी है भाई, ठीक है। तो यहाँ पर भी नहीं है, आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, एकदम सही भाई यहाँ पे पहली बात। अब पहली बात तो ये भाई यहाँ तक आपको कनेक्शन पता चल गया है। अब जो हमारे लियोन फेस्टिंजर हैं, इनका नाम एक और चीज में भी आता है, और वो चीज क्या है भैया, एक तो सोशल कंपैरिजन थ्योरी हो गई और दूसरा है अपना कॉग्निटिव डिसोनेंस, ठीक है जी, कॉग्निटिव डिसोनेंस। यदि आपके एग्जाम में कभी पूछ लिया जाए कि भाई कॉग्निटिव डिसोनेंस की किसने बात की है, then your answer again will be Leon Festinger, ठीक है। कॉग्निटिव डिसोनेंस का मतलब क्या होता है कि भाई देखिए कई चीजें हमारे माइंड में होती हैं, कॉग्निटिव मतलब यहाँ पे, ठीक है, और डिसोनेंस का मतलब होता है कि भाई एक तरीके का मैं कहूँगा कि भाई जब दो मत नहीं मिलते हैं, ठीक है, आपको पता तो है कि ये चीज़ गलत है, ठीक है, परंतु मतलब आप उससे असहमत होना चाहते हैं जानबूझकर, उसको कहा जाता है कॉग्निटिव डिसोनेंस। फॉर एग्जाम्पल मैं कहूँगा कि भाई यदि एक व्यक्ति ऐसा है जो स्मोकिंग करता है, ठीक है, यदि एक व्यक्ति ऐसा है जो स्मोकिंग करता है, तो वो उस चीज़ को, उसको पता तो है कि भाई स्मोकिंग करता है, वो जब कोई और आएगा उसको छुपाएगा भी, ठीक है, या फिर कंपैरेटिवली कम करने की कोशिश करेगा, लेकिन वो कर नहीं पा रहा, मतलब वो एक कश्मकश में है, ठीक है। इसकी बात भी की है किसने, लियोन फेस्टिंजर ने। और जब हमारे साथ कुछ ऐसी सिचुएशन होती है तब हम क्या करते हैं, हम अलग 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 तर्क देना शुरू कर देते हैं अपने आप से ही, ठीक है।
अब वो जो तर्क है भाई वो person to person, situation to situation vary करते हैं, ठीक है। कुछ व्यक्ति तो ऐसे भी हो सकते हैं कि भाई मैं इसलिए स्मोक करता हूँ क्योंकि ये टशन का मामला है, ठीक है। कुछ व्यक्ति ऐसे हो सकते हैं जो कहेंगे कि नहीं इससे जो है मतलब सोशल गैदरिंग में बढ़िया रहता है। मैं इनको जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ, अगेन प्लीज़ समझेंगे इस बात को, ठीक है। लेकिन मैं बता रहा हूँ डिजोनेंस, कॉग्निटिव डिजोनेंस हमारी कैसे बनती है, लियोन फेस्टिंजर ने जो बताया है उसकी मैं बात करता हूँ, ठीक है। कुछ व्यक्ति ऐसे भी हो सकते हैं जो कहेंगे अरे धुएं से तो जो अंदर के कीटाणु, मतलब मजाकों में कहते हैं कीटाणु सारे मर जाते हैं, ये वो आलतू फालतू की बातें, ठीक है। तो भाई ये जो चीज़ है आप समझेंगे, ये दो चीज़ें जब भी आए तो आपको चला जाना है यहाँ पे, याद रखना है इसको, ठीक है। चलिए चलिए आपका कैसा हुआ एग्जाम? अच्छा चलिए बढ़िया बात है भाई। अदर स्टेट जनरल में काउंट होंगे क्या डीएसएसबी में? जी बिल्कुल, जो अदर स्टेट्स के हैं वो DSSSB में जनरल में काउंट होंगे, उसके अलावा कोई भी भेदभाव नहीं है, ठीक है। तो बस इतना ही है, जो मतलब कैटेगरी में है केवल जो दिल्ली वाले हैं वही काउंट होंगे, अदरवाइज सब जो है वो बाकी जनरल में आ जाते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि भाई केवल जैसे अदर स्टेट्स की मैं बात करूँ भाई पाँच परसेंट दे दिया जाता है अदर स्टेट्स के लिए, दिल्ली में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप बिल्कुल जनरल के लेवल पे ही काउंट होंगे, चाहे आप दिल्ली के हैं या बाहर के हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता उस चीज़ से, ठीक है। चलिए अब आ जाइए यहाँ पे क्या है भाई, जल्दी से अब आंसर दीजिए इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है भाई आपके सामने। आ, क्या तात्पर्य है? शाबाश शाबाश शाबाश, आंसर। अच्छा आपका नेट का एग्जाम था कल, कैसा हुआ? अच्छा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में आप नेट का कर रहे हैं, चलो जी वेरी गुड भाई, शाबाश। इसका आंसर देंगे फटाफट से, वेरी गुड वेरी गुड। चलिए जी, यदि आपको ऐसा लगता है तो उसके लिए thank you so much Rajat ji. Answer देंगे भाई D D D D, very good, answer सभी को देना है भाई, वेरी गुड भाई वेरी गुड जी, सभी का आंसर जो है बिल्कुल सही है, option number D is right. साफ साफ दिख रहा है भाई, मनोसामाजिक कल्याण को बढ़ावा देना क्या तात्पर्य है भाई? भावनात्मक सुरक्षा प्रदान करना, सामाजिकरण करना, पोषण करना और स्नेह देना, बिल्कुल सही बात है। इससे क्या होगा? मनोसामाजिक कल्याण, मतलब मन का भी और जो सामाजिक कल्याण है वो भी, दोनों ही होंगे इस तरीके से। डी आंसर सभी का बिल्कुल सही। चलिए जी फटाफट से नेक्स्ट इजी क्वेश्चन, जल्दी से आंसर दो भाई, शाबाश।
Yes sir ji, but language बहुत टफ लगी, फर्स्ट टाइम था। अच्छा हाँ, नेट का भाई होता है थोड़ा सा ना, ठीक है, कुछ नहीं हो जाएगा, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं भाई, नेट का भी कोई ऐसा सीन नहीं है। आपके अपने सब्जेक्ट पे बढ़िया पकड़ होनी चाहिए, बाकी का जो फर्स्ट जो होता है उसमें तो वही दस यूनिट्स वगैरह कुछ नहीं है। और उन दस यूनिट्स में भी आपने ध्यान से देखा हो तो जो चार यूनिट्स है ना, फोर आउट ऑफ टेन, वो फिर से हमारी ही है, अपनी ही है, है ना, तो कोई टेंशन है ही नहीं, ठीक है। <coughs> यस रागिनी श्रीवास्तव नमस्ते जी, कैसी हैं मैम आप? चलो भाई आंसर इसका सी है क्या? ओहो, इसके तो बताने की बात ही नहीं थी, ये तो खत्म प्रश्न था। सी इज राइट वन, ठीक है, क्योंकि बात की गई है किसकी, एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज की बात की, तो भाई फॉर्मल ऑपरेशन में ही आएगा, कुछ था ही नहीं इसमें तो, ठीक है। चलिए जी अब बताएंगे इसमें। शाबाश शाबाश शाबाश, बायोलॉजिकल सिस्टम, शाबाश शाबाश, क्या होगा? मैं बहुत बढ़िया हूं रागिनी जी, इसका आंसर दो फटाफट से। शाबाश, क्या होने वाला है? वेरी गुड वेरी गुड। यदि इसका आंसर है तो बताएंगे भाई, नेक्स्ट करके बता दो, कोई बात नहीं। ये कुछ डिम हुआ है ना, बताना मुझे, शायद ऐसा लगा। चलो जी, सुमन सिरोही सी कह रहे हैं, ज्योति पंचाल ए कह रहे हैं, रागिनी श्रीवास्तव सी एंड इसी का है। अच्छा चलिए जी फिर ठीक है, सी है। शारदा सोलंकी भी सी कह रहे हैं, राम जी भी सी कह रहे हैं, सागर रोहिला सी कह रहे हैं। बिल्कुल सही बात है भाई। यहाँ पर बात किसकी है? जैविक प्रणाली में वृद्धि, और वृद्धि तो अपने आप ही क्या आ जाता है, ठीक है, आकार और द्रव्यमान, मतलब भाई साइज एंड मास की बात चल रही है यहाँ पे। बिल्कुल सही बात है, ग्रोथ अपने आप में इस चीज़ को इंडिकेट करती है, बढ़ने को लेके करता है, मतलब फिजिकल डेवलपमेंट की बात है ये, ठीक है। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी मैक्सिमम ने जो दिया है बिल्कुल सही दिया, ठीक है जी। जिनका थोड़ा सा इधर उधर जा रहा है देख लेना एक बार, ठीक है। जो ए कह रहे हैं ना भाई, transformation of structure function and ability, ठीक है, जो फंक्शन और एबिलिटी जो है ना वो कहीं ना कहीं हमारी मोटर डेवलपमेंट में आ जाती है भाई, प्लीज समझेंगे इस बात को। जबकि जो ग्रोथ है वो पार्ट किसका है, मतलब उसको क्या कहा जाता है, फिजिकल डेवलपमेंट कहा जाता है, ठीक है। तो ये मोटर के पार्ट आ जाते हैं। जैसे कि मैं कहूँगा कि भाई आ, मोटर का मतलब क्या है कि भाई देखो, हो सकता है कि एक व्यक्ति जो है उसकी हाइट ज़्यादा लंबी है, ठीक है। क्या आपको ऐसा लगता है कि भाई जो एग्जाम्पल दे रहा हूँ, जो खली है, मतलब मैं कहूँगा जो पता नहीं भारत में सबसे लंबे हैं या नहीं है, लेकिन हाँ अच्छे लंबे तगड़े जरूर हैं, उनकी फिजिकल डेवलपमेंट बहुत अच्छी है, एग्रीड। लेकिन क्या वो भारत में सबसे तेज रनर भी है? सोचना एक बार। जो सबसे तेज रनर है उसका मैं कहूँगा मोटर डेवलपमेंट बहुत अच्छी हुई है, और वही जो खली महान है, मतलब महाबली खली है ना, वो क्या है भैया, उनकी फिजिकल डेवलपमेंट बहुत अच्छी हुई है, ऐसा कुछ आप कह सकते हैं। दोनों में अंतर है, ठीक है, डिफरेंस है ना, तो थोड़ा सा समझ के चलेंगे यहां पर, ठीक है।
Yes sir, option A को एक्सप्लेन करें। अगर अभी भी समझ में नहीं आया तो फिर से एक बार बता देना, मैं दूसरे एंगल से भी कर दूंगा। और अगर आ गया है तो भाई इसका आंसर देंगे फटाफट से। अच्छा समझ गए, फिर तो अच्छी बात है, है ना। दोनों में डिफरेंस देखो, एबिलिटी एक अलग चीज है, ग्रोथ एक अलग चीज है, है ना। बताओ जल्दी से, शाबाश, आंसर फटाफट से क्या आएगा? वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश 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 शाबाश, वेरी गुड। आंसर दो भाई फटाफट से, इतना टाइम मत लगाया करो, जल्दी जल्दी से आंसर आने चाहिए। जितनी वॉचिंग है उतना तो आंसर आए फटाफट से, तभी तो पता चलेगा कि हाँ भाई आप देख रहे हैं, सीख रहे हैं, जान रहे हैं चीज़ों को। चलिए भाई, वेरी गुड, शाबाश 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 शाबाश। ब्लूम टेक्सोनोमी, हाँ ब्लूम टेक्सोनोमी ही तो है, ठीक है जी। शारदा सोलंकी डी कह रहे हैं, रजत कुमारी, रजत कुंदरी सॉरी डी कह रहे हैं, and Jyoti Panchal B, Vijay Sheoran D and Sagar Rohilla D. बिल्कुल सही बात है भाई, आंसर तो डी ही है। यहाँ पे नाम ही लिखा है विश्लेषण करना, है ना। ऐसे ऐसे प्रश्न भी आ जाते हैं भाई एग्जाम में, याद रख लेना इस बात को, है ना। The key word analyse करना, है ना, ब्रेक डाउन अपने आप में एनालिसिस होता है, कंपेयर करना, कंपेयर करना अंडरस्टैंडिंग में भी आ जाता है, समझ लेना इस बात को। ये कई जो है कीवर्ड्स जो है वो एक दूसरे में मतलब कॉमन भी होते हैं, इस बात को भी याद रखना। कॉन्ट्रास्ट करना, कॉन्ट्रास्ट डायग्राम्स, है ना, डीकंस्ट्रक्ट करना, डिफ्रेंशिएट बिलोंग टू किससे होंगे भाई, एनालाइजिंग से होंगे, विश्लेषण से ही रिलेटेड है ये सारे, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ फटाफट से। आ, शाबाश, जल्दी से अगेन ब्लूम्स टेक्सोनोमी का क्वेश्चन है भाई, फटाफट से आंसर देंगे। वेरी गुड वेरी गुड, क्या होने वाला है आंसर यहां पर अब? शाबाश, अरे वाह शारदा सोलंकी जी आप मतलब बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं भाई। आ, सुमन सरोही जी आप बी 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 ना कहो अब, अब अब डी बोल दो प्लीज़। हाँ डी बोल दिया, वेरी गुड, ठीक है भाई। Suman Sharda Solanki D and Jyoti Panchal D, Rajat Kundri D and Vijay Sheoran D, Suman Sirohi D. बिल्कुल बिल्कुल गलती से हो गया था, हाँ बी डी पास पास होते हैं, थोड़ी दूर होते हैं भाई, ठीक है। तो भाई आंसर क्या होगा यहाँ पे, अंडरस्टैंडिंग जो होगा वही बात है भाई, बोध की बात है, है ना, अर्थ की समझ, समझ मतलब क्या, कॉम्प्रीहेंशन या हम कहेंगे बोध, ठीक है जी। और अनुवाद भी यदि हम करते हैं तो भाई समझ के ही तो करते हैं। यदि आप इंग्लिश को हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे, कैसे करेंगे, समझ के ही तो करेंगे, बिना समझे कैसे कर दोगे, ठीक है। तो भाई अंडरस्टैंडिंग से रिलेटेड है, बिल्कुल सही बात है। आगे चलिए भाई फटाफट से, क्या होगा आंसर इसका, कल्चर।
अच्छा, अंडरस्टैंडिंग आपको बी ऑप्शन लगा, कोई बात नहीं, आंसर देते रहो। शाबाश शाबाश शाबाश, वेरी गुड। हाँ, पिछले वाले का आंसर भाई पूनम यादव और राम जी आपका भी बिल्कुल सही आया था। अब इसका आंसर दो जल्दी से, क्या आने वाला भाई? शाबाश, वेरी गुड, शाबाश शाबाश, रुझान आने शुरू हो गए हैं, वेरी गुड भाई, वेरी गुड। सभी का आंसर जो है बिल्कुल सही आ रहा है। Option number A is right. क्या होगा यहाँ पे? कल्चर uh, का मतलब क्या होता है? The belief, values, behaviour and material objects shared by a particular group. ठीक है जी, जो एक पर्टिकुलर ग्रुप के जो मेंबर्स जो शेयर करते हैं उनको हम क्या कहते हैं? उनको एक कल्चर कहते हैं, है ना। डिफरेंट डिफरेंट कल्चर्स के लोग होते हैं, आपको पता ही है। ठीक है, आंसर ए बिल्कुल सही है भाई सभी का, शाबाश, वेरी गुड। आगे बताइए इसका जल्दी से, शाबाश। और मैं फिर से याद दिला रहा हूँ, इसमें एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो मैंने स्वयं से बनाया हो, ठीक है। ये सारे प्रश्न जो है वो एग्जाम्स में आए हुए हैं, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में। तो आपको बिल्कुल ये समझ के चलना है कि भाई इसी लेवल के जो क्वेश्चन हैं वो बनते हैं, और आप जिस मर्जी एग्जाम में चले जाना फिर वो चीज़ें आपके लिए वैल्यूएबल रहने वाली है। ठीक है, आंसर देंगे अब यहाँ पे क्या होगा। शाबाश शाबाश। <coughs> राम जी आप इसका सी कह रहे हैं, रजत कुमारी, रजत कुंदरी, आ, मैं रजत ही बोल देता हूँ भाई, ठीक है। बी कह रहे हैं Jyoti Panchal B and Suman Sirohi B and Sharda Solanki B and Sagar Rohilla B and answer भी है क्या बी? बिल्कुल, पाँच साल का जो बच्चा होता है भाई, ठीक है, अपना नाम लिखने की कोशिश करने के रूप में प्रदर्शित करता है क्या? लिखित भाषा के कार्यात्मक पहलुओं को। आपने देखा होगा पहली दूसरी क्लास का जो बच्चा होता है, है ना, इवन स्कूल में जाने से पहले भी जब हल्का फुल्का नर्सरी वर्सरी में होता है तो अपना नाम वाम लिख के बड़ा खुश होता है, है ना। मतलब मैंने ये भी देखा है भाई कि जो बच्चे होते हैं उनको ए बी सी डी नहीं आती है अभी, लेकिन हाँ वो अपना नाम लिखना जरूर सीख जाते हैं, उसको मतलब बनावट को देख के पहले बनाना शुरू कर देते हैं। ठीक है जी। अच्छा राम जी आपका गलत हो गया, कोई बात नहीं, ठीक है। ग्यारह वर्ष का बच्चा नाम लिखेगा? <laughs> नहीं लिखेगा, है ना। ग्यारह वर्ष का बच्चा तो ऐसे लिखने लग जाएगा भाई, छठी क्लास में हो गया वो, ठीक है। तो यहाँ पर तो नाम लिखने की बात चल रही है ना, है ना, वो भी कोशिश कर रहा है बेचारा, ठीक है, कोशिश है ना, पांच साल का ही करेगा। चलो जल्दी से बता देंगे। Very good very good very good very good. Early childhood से रिलेटेड प्रश्न है भाई, अर्ली चाइल्डहुड का जरूर याद रखना। पहले समझ लो कि बच्चा कैसा है, क्या मतलब एज है उसकी, कैसा उसका कॉग्निटिव डेवलपमेंट होगा, उसी के हिसाब से बता देना है।
अच्छा जी, दो साल में ही लिखना स्टार्ट कर दिया। मैं बताता रहा हूँ ना, आजकल भाई बच्चे नहीं, आजकल बाप पैदा होते हैं। मैं सच्ची बता रहा हूँ, कोग्निटिवली इतने ज़्यादा एडवांस्ड होते हैं बच्चे, ठीक है। अभी देखो आपके सामने ही बता रहे हैं शारदा सोलंकी जी, दो साल की एज में नाम नाम लिख रहे हैं, क्या करेंगे भाई, ठीक है। अब आप ये देख लो कि कैसे जनरेशन चेंज होती जा रही है। और यही है कि यदि आपसे कोई चांस मिस हो जाता है जॉब लगने का, तो अगली बार जब आप एग्जाम में बैठेंगे ना, तो वो एडवांस बच्चे ही आपके कंपटीटर बन जाएंगे, ठीक है। तो जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी जॉब पे लग जाओ। और मैं पक्का बता रहा हूँ भाई, आपको मैं लिख के दे सकता हूँ, दो हज़ार तेईस चौबीस जो साल है ना, इससे ज़्यादा जॉब्स आप कभी जीवन में नहीं देख पाएंगे। बहुत सारी वैकेंसीज निकलने वाली है, बम्पर वैकेंसीज निकलने वाली है, चाहे आप इलेक्शन लगा लो, चाहे आप जो मर्जी लगा लो, बहुत सारी वैकेंसीज आएंगी। जी आंसर क्या आ रहा है? ए ए ए ए ए। मेघा जी और सागर रोहिला कह रहे हैं सी। लेकिन यहाँ पर एक बात को समझना है भाई, जो अर्ली चाइल्डहुड है ना, अर्ली चाइल्डहुड में कॉन्सेप्ट ऑफ सेल्फ हमारा सही है, स्वयं की अवधारणा, मतलब मैं क्या हूँ, ठीक है, मैं क्या हूँ मतलब ये तो आज तक मेरी भी समझ में नहीं आया है, ठीक है, कि भाई हु एम आई, ठीक है, वो चीज़ तो एक अलग है, समझ में आ जाएगा तो शायद मैं पढ़ाना वढ़ाना छोड़ के कहीं और ही निकल जाऊँ, ठीक है। लेकिन हाँ, सेल्फ पे यहाँ के पे मतलब क्या है कि भाई पहली बात तो ये समझ लो कि भाई अर्ली चाइल्डहुड का मतलब क्या है, दो से छः साल हम कह सकते हैं, ठीक है, छः साल सात साल, ठीक है। और यहाँ पर जो बच्चा होता है उसको अपने बारे में पता चलना शुरू हो जाता है कि भाई पहली बात तो ये कि भाई मेरा जेंडर क्या है, ठीक है, दूसरी बात ये कि भाई मेरे पावर्स क्या क्या है, मैं इनसे क्या क्या काम करवा सकता हूँ, है ना, बोलने चलने लग जाता है बच्चा, बड़ा स्मार्ट हो जाता है, ठीक है। तो अपनी स्वयं की अवधारणा उसकी बनने लग जाती है, मेरे क्या क्या काम है, ठीक है, ये मेरे लिए क्या क्या कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें उनको पता चल जाती है, ठीक है। तो आंसर ए है यहाँ पे, ठीक है। वजन की अवधारणा जो है वो अभी नहीं आती है बच्चे को, ठीक है। तो चलें आगे, ठीक है, चलिए, शाबाश। सीखना समायोजन है, जल्दी से बता दो आंसर क्या होगा। शाबाश शाबाश, आंसर वेरी गुड, शाबाश, जल्दी से, शाबाश, very good very good, answer जल्दी दो भाई। अरे वाह, मुझे पता था यही आंसर आने वाले हैं। शाबाश शाबाश, जल्दी से, इन दो में ही कंफ्यूजन होने वाला आपको। देखो अभी तक दो डी आए हैं, तीन भी आ गए हैं। चलो राम जी ने तीसरा डी भेज के मतलब इक्वल कर दिया मामला। और बताओ भाई, शाबाश, अब देखो भाई बी का पलड़ा भारी, ठीक है, और जो बी है वो सही है, समझ लेते हैं क्यों है। मुझे ही पता है कि हम पहले ऐसा प्रश्न कर चुके हैं, मॉडिफिकेशन एंड रीमॉडिफिकेशन, है ना, मॉडिफिक आपको भी याद है ना, मुझे भी याद है कि हम ऐसा प्रश्न पहले कर चुके हैं, उसका आंसर जो था ऑप्शन नंबर डी था। लेकिन अब प्रश्न के हिसाब से समझेंगे कि लर्निंग इज एडजस्टमेंट, ठीक है, एडजस्टमेंट जो है समायोजन है, वही लर्निंग है। अब बी को यदि आप देखते हैं, पहले डी को देख लेते हैं, learning is through the modification and remodification by the objects and individuals in the environment, ठीक है जी, ऑब्जेक्ट्स और इंडिविजुअल्स के द्वारा क्या मॉडिफिकेशन होता है, फिर रीमॉडिफिकेशन होता है, वो होता रहता है, उसी को समायोजन कहते हैं। It sounds good, ठीक है। बी को अगर देखें तो learning leads to the individual, यहां पर केवल इंडिविजुअल की बात चल रही है भाई, ठीक है, क्योंकि लर्निंग जो है वो इंडिविजुअल से रिलेटेड है, ऑब्जेक्ट से नहीं है, बात को याद रखना, ठीक है। To achieve the ability to adapt, adapt अपने आप में समायोजन आ गया भाई, ठीक है। Adequately to all situations in life, भाई जीवन में जैसी मर्जी सिचुएशन हो आप उसके प्रति यदि अडेप्ट हो जाते हैं तो उसको समायोजन कहते हैं। इसमें मुझे तो कोई बात गलत लग नहीं रही है। हाँ, इसमें मुझे ये बात गलत थोड़ी लग रही है कि ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो सीखते नहीं हैं, ठीक है, वो लर्निंग नहीं होती है, वो तो अपने हो ही जाते हैं, ठीक है। तो आंसर जो है वो बी बिल्कुल सही है। आप थोड़ा सा अगर दोबारा ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा बी is right one, ठीक है। और अगर समझ में आ गया ना तो भाई वो लाल पीले हाथ दिखा देना, ठीक है। हाथ पीले का मतलब यहाँ पे वो पीले हाथ वो नहीं है, ठीक है, मतलब ग्लव्स की बात है, स्टिकर्स की बात है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी राइट। चलिए फटाफट से, शाबाश शाबाश शाबाश। <coughs> चलिए वेरी गुड भाई। अरे राम जी हाथ दिखाना था, दिल नहीं। <laughs> आंसर दे दो फटाफट से। और दिल भी वैसा दिखाया भाई, धड़कता हुआ सा कुछ, ऐसा ना करो भाई, ठीक है। बता दो जल्दी से, आंसर दे दो। पूनम यादव बी कह रहे हैं, ज्योति पांचाल सी कह रहे हैं, very good very good. Answer क्या होने वाला है जल्दी से। Sharda Solanki B, very good, शाबाश। चलिए नो कमेंट्स, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं। हाँ रजत जी कह रहे हैं भाई बी, एंड राम जी भी कह रहे हैं बी, शाबाश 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 शाबाश, very good very good very good. अरे वाह, Sagar Rohila B, Megha Gupta C and Anita Rani D, sorry B, very good very good. कोई और है जो बताना चाहता है?
अरे वाह, पार्वती सोलंकी जी बी कह रहे हैं, वेरी गुड। राम जी भी बी कह रहे हैं। अब एक बार फिर से देख लेते हैं भाई। पहले एक बार मुझे ये बता दो, कॉग्निटिव डोमेन, ठीक है, कॉग्निटिव डोमेन की जो बात चल रही है, प्लीज समझेंगे, जो डोमेन हमने शब्द सुना है, cognitive domain, affective domain, psychomotor domain, ये कहाँ पे सुना है? पहली बात तो ब्लूम्स टेक्सोनोमी में सुना होगा आपने, जहां तक मुझे ऐसा लग रहा है, ये लिखा हुआ ब्लूम भी, ठीक है, तो ब्लूम्स टेक्सोनोमी में सुना होगा, ठीक है, बात सही है यहां तक आपकी, ठीक है। जिन्होंने सी कहा है पहले उनको देख लेते हैं भाई, ठीक है। अब भाई बेंजामिन ब्लूम ने ब्लूम्स टेक्सोनोमी दी, कॉग्निटिव डोमेन के बारे में बताया, बिल्कुल सही बात है। कब बताया भाई? 1956 में बताया, बिल्कुल ठीक बात है, जिसको रिवाइज किया गया 2001 में, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन उन्होंने 1956 में बता दिया, ठीक है। अब ये क्या है भाई, इन द मिड नाइन्टीज, हाँ बिल्कुल मिड नाइन्टीज में ही चल रहे हैं अभी, एंड मेड सम चेंजेस। अब आप मुझे ये बताइए कि क्या जीन पियाजे ने जो ब्लूम के जो कॉग्निटिव जो डोमेन दिया था उसके अंदर कुछ चेंजेस किए थे? वैसे पूछ रहा हूं, ठीक है, शायद नहीं किए थे, ठीक है। तो जीन पियाजे सही नहीं है भाई। क्या चोम्स्की हो सकता है? चोम्स्की भी सही नहीं है। और दूसरी बात, चेंजेस किए हैं तो फिर ब्लूम के में चेंजेस कैसे कर दिए? ब्लूम ने ब्लूम के में ही चेंजेस कर दिए? नहीं, चेंजेस किए हैं भैया क्रैथोल ने। समझो, हमने ये पढ़ा भी था, समझो इस बात को कि भाई कॉग्निटिव डोमेन के बारे में बताया ब्लूम ने 1956 में, एग्रीड। उसके बाद में 1965 में, ठीक है, आते हैं भाई हमारे डेविड क्रोथोल, ठीक है, और वो बताते हैं अफेक्टिव डोमेन के बारे में। और यहां पर आपको समझना है क्योंकि क्वेश्चन की लैंग्वेज को देखो कि बात किधर जा रही है, ठीक है, बात इधर जा रही है कि भाई जिसने इसके अंदर चेंज किए, चेंज किसने किए? क्या मतलब जीन पियाजे ने किसी की थ्योरी में चेंज किया था? नहीं किया था, उनकी अपनी थ्योरी थी, अपने बच्चों पर उन्होंने एक्सपेरिमेंट किए थे, ठीक है। तो भाई यहां पर हम, मैं ये नहीं कहूंगा कि भाई एग्जैक्टली उन्होंने कॉग्निटिव डोमेन में चेंज किया, लेकिन हाँ हम एक क्वेश्चन के हिसाब से लगा सकते हैं कि हाँ उन्होंने कॉग्निटिव डोमेन के साथ साथ अफेक्टिव डोमेन भी जोड़ा था। हाँ, किसके साथ मिलके? इनके साथ मिलकर ही जोड़ा था, एग्रीड, ठीक है। उसके बाद में फिर जो हमारा आता है कोनेटिव डोमेन, जिसको पहले कहा गया, फिर सेंसरी डोमेन कहा गया, और आजकल क्या बोलते हैं साइकोमोटर डोमेन, वो कब दिया गया भाई? 1972 में दिया गया, ठीक है। तो भाई इस चीज को आपको याद रखना है कि इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी है, प्लीज। ओके, बात सही है ना? हाँ, और अगर समझ में आई है तो एक बार बता देना भाई। कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं जो आपको उलझाते हैं, कॉग्निटिव दिखते ही हमारे माइंड में एकदम से भागता है कौन, हमारा पियाजे, है ना। तो थोड़ा सा समझ के संभल के तभी आंसर देने हैं। और अगेन याद दिला रहा हूँ, एग्जाम के आए हुए प्रश्न हैं, है ना। मेरे घर पे ऐसी कोई फैक्ट्री नहीं है जो मैं प्रश्न बनाऊँ, ठीक है। और ना मैं चाहता कि भाई मेरे लेवल से आप चलें, आप एग्जामिनर के लेवल से चलें, वो बहुत अच्छी बात है, है ना। मेरे लेवल तो कुछ है ही नहीं, ठीक है। जल्दी से बता दो फटाफट से, कहाँ होता है, जल्दी से आंसर। हाँ, कोनेटिव डोमेन भी कहते हैं और सेंसरी डोमेन भी कहा जाता है, अगर ये आए तब भी। चलिए जी, उलझ गए थे, अब तो सुलझ गए ना। चलिए अब फटाफट से दीजिए आंसर इसका। अरे भाई इसका तो आपको पता है, अरे वाह गजब गजब गजब, सभी का आंसर बिल्कुल सही आता जा रहा है भाई। D D D D D D D D D, Sharda Solanki, Ram and Parvati Solanki and Mona and Poonam Yadav, E Anita Rani and भाई ये ई से इंजीनियर है क्या, एक बार बता देना, ठीक है। Sagar Rohila and Vijay Shoran and Rajat ji, बिल्कुल सभी का आंसर डी एकदम सही है भाई। स्कूलों और महाविद्यालयों में ही तो दिया जाता है औपचारिक समाजीकरण, ठीक है, बिल्कुल ठीक बात है। चलो जल्दी से बता दो अब इसका आंसर क्या होने वाला है। शाबाश, सुलझ गए। चलिए, क्या आवश्यकता है, वेरी गुड, शाबाश शाबाश शाबाश, आंसर वेरी गुड, क्या होने वाला है। और मैं बता रहा हूं भाई, आप चाहे यूपी टेट का कर लेना, चाहे जिस मर्जी कर लेना, इस लेवल के क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। जय हिंद अर्जुन सिंह जी, जय हिंद सुन के तो एक जोश सा आ जाता है सच्ची में। आ, निशा राघव डी कह रहे हैं एंड भाई Sagar Rohila D and Ragini Srivastava D and Sharda Solanki D, Parvati Solanki D and Mona ji भी डी कह रहे हैं, आंसर भी तो डी है, बिल्कुल सही बात है भाई, बिल्कुल बढ़िया बात कही आपने, है ना। क्यों जाने, ठीक है ना, to create a warm and inviting classroom environment, ताकि भाई वो समझ रहे हैं आप, समझदार है, ठीक है। चलिए जल्दी से आंसर क्या आएगा इसका, जल्दी से बताएंगे फटाफट। वेरी वेरी गुड। सीखने की यह परिभाषा किसने दी? पहली बात तो ये बता दो ये परिभाषा सही है या नहीं है, ठीक है। उसके बाद फिर ये बता दो दी किसने होगी ये परिभाषा। हिलगार्ड ने दी होगी, किम्बल ने दी होगी, हेनरी पी स्मिथ ने दी होगी या माली मर्फी ने दी होगी, ठीक है। गार्डनर मर्फी है ये, मैं भी कहूँ माली मर्फी कौन आ गया। अब ये देख लो भाई, ये जो समस्याएं हैं किसकी, आया हुआ पेपर में से है ये, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन है I think ये डी ट्रिपल एस बी का है, ठीक है।
जहां तक मुझे याद आ रहा है डी ट्रिपल एस बी में आया हुआ है, तो उन्होंने लिख रखा है भाई माली मर्फी, है ना, गार्डनर मर्फी नाम है। चलो जी, ए भी आ गया, बी भी आ गया, सी भी आ गया, डी भी आ गया, पूरे हो गए, ठीक है। तो जो आंसर है भाई वो यहाँ पर चाहे वो तुक्का है कह लो, चाहे जो मर्जी कह लो, आंसर जो सही है वो है भाई हमारे सागर रोहिला जी का बी इज राइट वन, याद कर लेना अब, ठीक है। हाँ, बी जो है राइट है, ठीक है। और इनका जो पूरा नाम है वो क्या है भाई, एडम्स किम्बले, ठीक है। अब ये तो आपको दिख ही रहा है भाई, 1961 में दी। क्या परिभाषा दी? परिभाषा ये दी, learning is relatively permanent change in behavioural potentiality that as a result of reinforced practice, ठीक है जी। राम जी कहां से हो आप? सर जी ये क्वेश्चन तो बहुत भुंडे हैं, ऐसे ऐसे अच्छे क्वेश्चन है भाई, ऐसा क्यों कह रहे हो, ठीक है। चलो बी इज राइट वन, ठीक है। ये जो आपने शब्द लगाया ना एक, ये थोड़ा सा मुझे आ, <coughs> अपना जो मतलब होम टाउन है वहाँ पे ले जाता है घुमा फिरा के, ठीक है। तो भाई एडम्स किम्बल ने कहा ये, और ये ये कहना चाह रहे हैं भाई जो लर्निंग होती है ना, हम आमतौर पर क्या मानते हैं कि learning is change in behaviour, है ना। हमने आज तक यही पढ़ा कि learning is change in behaviour, लेकिन change in behaviour is not learning always, ठीक है जी। हमेशा ही लर्निंग हो ये आवश्यक नहीं है, ठीक है। वो चेंज इन बिहेवियर लर्निंग कहलाएगा, पहली बात जो जिसके अंदर हमने कोई एफर्ट लगाई हो, ठीक है जी, जिसके लिए हमने कोई प्रैक्टिस की हो, वो हम कहेंगे कि लर्निंग हुई है, ठीक है। जो अपने आप होता है, सपोज जो मैचुरेशन होती है बिहेवियर, तो उसमें भी चेंज आता है, लेकिन वो लर्निंग नहीं, वो अपने आप होता ही है, ठीक है। और दूसरा क्या है, ये जो चेंज है ना, ये रिलेटिवली परमानेंट है, कोई जरूरी नहीं कि भाई हमेशा के लिए चेंज आ जाए, ये रिलेटिवली परमानेंट है, ठीक है। हाँ चलिए आनंद वर्मा जी, आपकी वीडियो देख के मेरे सीटेट में 30 में से 28 नंबर आए, thank you sir ji, welcome Anand Verma ji. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, याद नहीं रहते, सेम ही है, ठीक है। एंड दीपिका सरस्वत जी कह रहे हैं भाई I am new, चलिए जी आप नए हैं तो आपका स्वागत है भाई यहाँ पर, ठीक है। चलिए ये वाला है बस, बाकी नहीं है। चलिए जी Anand Verma ji, thank you so much. यदि आपको आ, कुछ वैल्यूएबल जानने को मिला, सीखने को मिला, लिटरली मतलब मज़ा आ जाता है ये बात सुनकर कि भाई मतलब मैं भी किसी के लिए कुछ अच्छा कर सकता हूँ, ठीक है, अपने लिए ये बहुत है, ठीक है। तो भाई किम्बल याद कर लेना, ओके। चलिए अब चलते हैं आगे फटाफट से, क्या है, क्या प्रदान करती है संस्कृति। शाबाश शाबाश शाबाश। चलिए जी, योर वीडियो इज इंटरेस्टिंग, चलिए जी थैंक यू सो मच, यदि आपको ऐसा लगता है तो।
रजत कुंदरी जी, आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं ना, मैं आपको एक नंबर दे रहा हूँ, ठीक है, ये नंबर मेरा नहीं है, ठीक है, लेकिन ये है कि आपको इस पर आंसर सारे मिल जाएंगे। एट टू है भाई, शायद मैं भूल जाता हूँ उसको, ठीक है, सेवन जीरो डबल नाइन है, ठीक है, eight two eight two eight two seven zero double nine ये नंबर है, ठीक है। इस नंबर पे राइस स्मार्ट का जो है भाई हमारा क्या बोलते हैं, Telegram भी है, Telegram का ग्रुप भी बना हुआ है, ठीक है, और इसी नंबर पे हमारा Whatsapp ग्रुप भी बना हुआ है, ठीक है। और इस Whatsapp ग्रुप में जो है और Telegram ग्रुप में भी आप जो भी क्वेश्चन डालेंगे आपको उसका आंसर बिल्कुल मिलने वाला है। बेचिंत होकर आप जितने मर्जी क्वेश्चन डालिए, ठीक है, आपको आंसर्स वहाँ मिल जाएंगे पक्का, ठीक है, डन। वैसे लर्निंग प्रोसेस होती है, वैसे बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है, अभी आपने पूछ ही लिया था इसलिए बता रहा हूँ, ठीक है। आंसर बी है क्या इसका? सफलता, अच्छा संस्कृति क्या, सफलता, सुंदरता, अच्छाई के मानकों के आधार पर जिस ढांचे के भीतर, ओ माय गॉड, बिल्कुल सही बात है। इतनी सारी बड़ी बड़ी हिंदी लिख दिया तो भाई यही सही होगा, गलत हो ही नहीं सकता। आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही, एकदम राइट है ना। The framework within which our life becomes meaningful based on standards of success, beauty and goodness, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। चलिए जी, चलिए, नेटवर्क वीक हो जाता है, थोड़ा टाइम देखना पड़ेगा मुझे, है ना, या तो आप दिन में थोड़ा सा मोबाइल कम देखना शुरू करो या फिर मैं टाइम दूसरा देखना शुरू करता हूँ, ऐसा मुझे लगता है कभी कभी। जल्दी से आंसर दे दो अब इसका। Socialization helps to control human behaviour, क्या मतलब है इसका? शाबाश शाबाश शाबाश, आंसर क्या होगा? Very good. अच्छा सर कहेंगे कि दिन में वीडियो कम देखा करो, आपको पहले मेरा आंसर भी आपको पहले ही पता है, ठीक है, ये बढ़िया था। चलो ज्योति पांचाल डी कह रहे हैं, वेरी गुड, शाबाश, वेरी गुड। फिर नेहा राघव बी कह रहे हैं एंड सागर रोहिल्ला सी कह रहे हैं, ए बचा है, देखते हैं कौन बताता है ए। मोना जी भी सी कह रहे हैं एंड कीर्ति सिंह डी कह रहे हैं। आगे कीर्ति जी आप, मैं आपकी ही बात कर रहा था जो क्वेश्चन आया था लियोन फेस्टिंजर का, ठीक है, तो मुझे याद था कि आपने बताया था कि भाई जो सोशल कंपैरिजन थ्योरी है वो लियोन फेस्टिंजर ने दी थी, ठीक है, तो वैसा सा कुछ।
चलिए, तो भाई डी भी आ रहा है, सी भी आ रहा है, बी भी आ रहा है। आंसर जो है यहाँ पर, गुड इवनिंग कीर्ति सिंह जी, कैसे हैं आप? और भाई आंसर क्या है यहाँ पे, डी है, बिल्कुल ठीक। एक बार देख लेते हैं क्या है, है ना। Socialization helps to control human behaviour. जो सोशलाइजेशन है वो ह्यूमन बिहेवियर को कंट्रोल करने में हेल्प करता है, बात तो सही है। कैसे करता है? It shows discipline behaviour to gain social approval, है ना। हम क्या डिसिप्लिन बिहेवियर देखते हैं जिससे हमें सोशल अप्रूवल मिल सके, है ना। तो इस तरीके से हमारी हेल्प करता है क्या, सोशलाइजेशन, ठीक है। डी जो है वो बिल्कुल सही है। बी और सी को आप कहें तो देख लेते हैं क्या कह रहे हैं भाई। B, children learn their language, custom, norms and values in the family. क्या इसमें कहीं सोशलाइजेशन की बात है? एक बार एक बार देख लेना, ठीक है। उसके बाद its members transmit culture to the next generation and society continues to exist. क्या इसमें कहीं पर सोशलाइजेशन की बात है? कल्चर की बात तो है, कल्चर तो ट्रांसमिट हो रहा है भाई, एग्रीड, लेकिन सोशलाइजेशन, सोशलाइजेशन की बात तो भैया यहां पर है। सामाजिक स्वीकृति प्राप्त करने के लिए अनुशासित व्यवहार दिखाना। यदि आपको एक सामाजिक स्वीकृति प्राप्त करवानी है, फॉर एग्जाम्पल मैं, तो मुझे एक अनुशासित व्यवहार यहां पे दिखाना पड़ेगा, है ना। दिखाना क्या है, होना भी चाहिए, ठीक है। तो मतलब क्या है, अगर वो करते हैं तो हम सोशल होंगे, नहीं करेंगे तो नहीं होंगे, सिंपल सी बात है। आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ठीक है। बी अगर आप अभी भी कह रहे हैं फिर से देख लेना, परिवार में अपनी भाषा, रीति रिवाज, मानदंड और मूल्य सीखते हैं, बात तो सही है, ठीक है। लेकिन जब हम ये व्यवहार दिखाते हैं तभी हम क्या होते हैं, सामाजिक होते हैं, ताकि समाज हमें स्वीकार कर सके, ठीक है। I am great sir. <laughs> अच्छा, I hope you also the same. बिल्कुल आप ग्रेट हैं, मैं ग्रेट शायद नहीं हूँ, ठीक है, शायद क्या हूँ ही नहीं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं फटाफट से। बकवास क्वेश्चन अभी तो हमने करी थी इसकी बात, फटाफट से आंसर दे दो इसका, अब इसके ऊपर टाइम लगाना नहीं है एक सेकंड भी, जल्दी से दो आंसर। देखते हैं अभी जो हमने थोड़ी देर पहले बात की थी ब्लूम टैक्सोनॉमी के बारे में, क्रैथहोल के बारे में, ठीक है। तो क्या है, अरे वाह, गजब गजब गजब, ठीक है। तो आंसर क्या होगा भाई, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, ठीक है। 1956 अभी तो बताया था। चलिए वेरी गुड। आ, क्या है मुख्य विशेषता क्या है? वेरी गुड, शाबाश। अरे निशा राघव जी आप आंसर बेशक ना लिखो, खाली डी लिख दो तब भी सही है, पार है मामला, ठीक है। वेरी गुड भाई, सभी का आंसर क्या आ रहा है? D D D D D D D D D, बिल्कुल सही है। चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन ये तो होती है, है ना। साइकोलॉजिकल डिटर्मिनेशन से क्या मिला, साइकोलॉजी ने हमें क्या सिखाया? साइकोलॉजी ने हमें यही सिखाया कि सामने वाले के अकॉर्डिंग रहो, और सामने वाला कौन है? सामने वाला बच्चा है। अब बच्चे के अकॉर्डिंग रहना तो बच्चे को जानना है, है ना। तो बच्चे को जानेंगे और उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे तो भाई वो बाल केंद्रित शिक्षा हो जाएगी, बात बिल्कुल सही है, ठीक है। चलो जी अब यहां पे आ जाओ, क्या है सामाजिकरण? वेरी गुड भैया, हाँ वो आंसर सभी का सही था। सागर रोहिला जी दोबारा देख लो, या इसका बता दिया, ये भी बता देना थोड़ा सा, शाबाश।
शाबाश शाबाश शाबाश। राम जी ए कह रहे हैं, कीर्ति सिंह बी कह रहे हैं, ज्योति पंचाल भी बी कह रहे हैं। वेरी गुड वेरी गुड। देखते हैं क्या आने वाला आंसर। शाबाश। अरे वाह, Sharda Solanki B and Anita Rani B and हाँ बिल्कुल शाबाश। देखो अब थोड़ा समझ लेते हैं फिर से, ठीक है। हाई स्कूल पर, हाई स्कूल की बात चल रही है भाई, बड़े स्तर की बात चल रही है, ठीक है। अब no strict rules to learn but education is learned by the way of playing, खेल खेल में सीखते हैं। यहाँ पे तो ये छोटे बच्चों की बात चल पड़ी है ना, हाई स्कूल की तो बात नहीं लग रही है ये, तो ए नहीं है, ठीक है। उसके बाद बी को देख लेते हैं। Teacher provide the opportunities to improve socialization by conducting discussions, activities like mutual understanding with the peer group. अब मैं यहाँ पे बता दूं, ये जो हमारी जो होती है ना, इस तरीके की जो मतलब ग्रुप डिस्कशन वगैरह होते हैं, ये हमारे हाई लेवल से पहले हो जाते हैं। You can say secondary से या फिर जो एलिमेंट्री लेवल पे जो होती हैं ये चीज़ें वहीं पर हो जाती हैं। अब मैं आपको कहूँगा, क्योंकि अब बच्चा होने वाला है क्या, 18 साल का होने वाला है, वहाँ तक पहुँचने वाला है, तो ये जो टाइम होता है ये होता है सी का, मतलब teacher makes the child learn good habits, civic responsibility. ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है भाई, इस शब्द पे ध्यान देना, आपको इसका वजन कंपेरेटिवली ज़्यादा भारी लगने लग जाएगा। And how to mingle with the society, ये सिखाया जाता है हाई स्कूल लेवल पे। ये देख लेते हैं, children learn the skills which they help in future activities, participate in co curricular activities, ये भी नहीं होगा भाई। आंसर जो है वो सी है यहाँ पे। थोड़ा सा दोबारा से देखना क्योंकि हाई स्कूल की बात की गई है, बड़े लेवल की बात की गई है, इलेवन ट्वेल्थ की बात की गई है, ठीक है। थोड़ा सा इस बात को समझ लेना, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अब उनको एक जिम्मेदार नागरिक बनना है ना, अभी तो बताएंगे या बनने के बाद बताएंगे, प्लीज समझना, ठीक है। समाज के साथ घुलना मिलना है, कैसे घुलना मिलना है, अभी जब वो स्कूल से निकलेंगे तो भाई एक नया समाज मिलेगा, एक नया उनको मिलेगा सिस्टम, तो उसके साथ घुलना मिलना है। अच्छी आदतें कौन सी होती हैं, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाएंगी। अच्छी आदतें तो कर हम इसकी तरफ भी जा सकते थे, बचपन की तरफ भी जा सकते थे, लेकिन ये जो चीज़ है ना ये यहीं पर होती है, ठीक है। आंसर जो है सी है यहाँ पे, बी नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा देख लेना क्योंकि ये तो हम सिक्स सेवन्थ क्लास में, एट्थ क्लास में भी करवाना शुरू कर देते हैं ग्रुप डिस्कशन वगैरह, है ना। चलिए अब यहाँ पे आ जाते हैं। इजी क्वेश्चन आंसर फटाफट से क्या होगा जल्दी से बताएंगे। हाँ बिल्कुल हाई स्कूल था। अब यहां पे बता दो जल्दी से क्या होगा।
अरे ये तो बड़ा फेमस है, जल्दी बताओ क्या बोलते हैं इसको। शाबाश शाबाश, very good very good very good. अब आप मेरे वेरी गुड कहने से भी समझने लग जाते हैं मैं क्या करूं, है ना। चलो कोई बात नहीं, वेरी गुड। भाई देखो ज्योति पंचाल ए कह रहे हैं, कीर्ति सिंह सी कह रहे हैं, मेघा गुप्ता सी कह रहे हैं, पूनम यादव डी कह रहे हैं, और वाह बी भी आ गया है, निशा राघव बी कह रहे हैं, ठीक है। राम आ, यही क्वेश्चन आते हैं सर, बिल्कुल हाँ, आप बिल्कुल भी मतलब जो है चिंता ना करें, आप बस बने रहें। मैं लिटरली बता रहा हूँ कि हमारी जो भी वैकेंसी आएगी, जो भी हमारा टेट आएगा, वो हम पक्का करके दिखाएंगे। आप बिल्कुल ये लिखनी है कि कंटिन्यूटी नहीं तोड़नी है प्लीज़, ठीक है। हाँ, इसको जो कहा जाता है, जो लिख के भी बताया ना मेघा गुप्ता जी ने, बिल्कुल सही बात कही है, उनको कहा जाता है नेटिकेट्स, ठीक है जी। एक होता है एटिकेट्स, बोलते हैं ना एटिकेट्स नहीं तेरे में, है ना, तो वही जब नेट के ऊपर जाते हैं, मतलब इंटरनेट के ऊपर जाते हैं, तो उनको नेटिकेट्स कह दिया जाता है, ठीक है। Which of the following means a set of rules for appropriate behaviour while using internet, है ना। जब आप इंटरनेट का प्रयोग करते होते हैं तो आपको भाई एक अप्रोप्रिएट बिहेवियर करना होता है, है ना। हमारी एक जिम्मेदारी बनती है कि हम कुछ भी ऐसा उल जुलूल ना बोलें, ठीक है, या उल जुलूल कमेंट ना करें, है ना। आपने भी देखा होगा कई बार ऐसे ऐसे कमेंट वाले आ जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर जो कमी होती है वो इसी की होती है, नेटिकेट्स की होती है, है ना। रियल लाइफ में अगर देखो तो एटिकेट्स की, नेट पे देखो तो नेटिकेट्स की, तो आंसर भाई सी है, ठीक है, ओके। हाँ, ए नहीं है, सी है। अब तो रह जाएगा ना यार, जिसको नहीं पता था और पता लगा तो भाई वो एक बार लाल पीले, अब हाथ नहीं कहूँगा, ग्लव्स जो हो वही दिखा देना, ठीक है, ओके। चलिए <coughs> ये ये प्रश्न हम पहले कर चुके हैं, फटाफट से आंसर दे दो इसका। <coughs> शाबाश शाबाश, क्या होने वाला है आंसर? अरे वाह, वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश, आंसर दे दो। आज मुझे ऐसा लग रहा है मेरे चेहरे पे लाइट जो है ना कम सी आ रही है, मैं थोड़ा सा क्या बोलूँ, मैं कैसा कैसा लग रहा हूँ। A for sure, oh my god, मैं भी देख लूँ। कीर्ति सिंह भी ये कह रहे हैं भाई, मेघा गुप्ता भी ये कह रहे हैं, अरे वाह, सागर रोहिला भी ये कह रहे हैं, शारदा सोलंकी भी ये कह रहे हैं, तो भाई ओहो, अब थोड़ा सा रिदम जो है वो ब्रेक हो गया। ए जो है वो सही है भाई, देखो यहाँ पर क्या होता है, जो ट्रांजिट स्कूल्स जो होते हैं, ठीक है, उसमें क्या होता है, जो सोशियो इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज है, मतलब जो गरीब व्यक्ति है या फिर जो वो सोशल रूप से जो पिछड़े हुए हैं, तो उनको भी तो स्कूल लाना है ना। ट्रांजिट से आप थोड़ा याद रख लेना, ट्रांसपोर्ट से, ठीक है। तो भाई जो डिसएडवांटेज चिल्ड्रन है उनके लिए अपॉर्चुनिटी दी जाती है, याद रख लेना। ऑप्शन नंबर ए है यहाँ पर सही। अल्पसंख्यकों नहीं है, स्कूल छोड़ने वाले भी नहीं है, लड़कियाँ भी नहीं है, आंसर ए है, डिसएडवांटेज के लिए है, ठीक है। अब बता दें यहाँ पे जल्दी से आंसर क्या होगा। हाँ भाई बिल्कुल, आ, मेघा जी ने पहले बोला था ए फोर शो, बिल्कुल आप कंफर्म थे इसका मतलब। अच्छा, अच्छा लग रहा हूँ, अच्छा जी सही लग रहे हो रोज जैसे, अच्छा रोज जैसा ही लग रहा हूँ, चलो फिर तो सही है। मतलब मैं रोज ऐसा ही लगता हूँ, ये तो मैंने आज ही ध्यान किया, चलो कोई बात नहीं। अच्छा लाइट का इतना कुछ इफेक्ट नहीं है, चलो ठीक है। मुझे लग रहा है थोड़ा कुछ करना पड़ेगा, मुझे फेशियल वेशियल करवाना पड़ेगा। मैंने तो आज ही ध्यान किया, मैं ऐसा ही लगता हूँ क्या? ठीक है। Explain socialization is rapid if there is more humanity among the agencies of socialization. भाई अगर ज़्यादा ह्यूमैनिटी हो तो जो सोशलाइजेशन हो वो रैपिड हो सकती है, तेज हो सकती है। चंचल चौहान जी गुड इवनिंग। चलिए जी, चलो भाई आंसर क्या आ रहा है? C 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 आ रहा है क्या? Socialization is life long process and does not cease when the child becomes adult. बात तो सही है, आपकी बात तो सही है जिन्होंने भी सी कहा है, ठीक है जी। ये क्या कह रहे हैं डी, अच्छा डी टेन करवा लूँ, अच्छा ठीक है। मुझे दातुन सा दिखाई दे रहा था, डी टेन तो मुझे पता ही नहीं, एक बार चला गया कहा कि डी टेन करवा लो, कहा भाई माफ़ करो, ठीक है, मुझे नहीं पता क्या होता है डी टेन और सी टेन, ठीक है। तो भाई बात तो आपकी सही है, सुनने में सही लग रही है कि भाई socialization is a life long process and does not cease when the child becomes adult. भाई बंद भी नहीं होती, बात एकदम जायज है। परंतु यहां पर क्या कह रहा है, सोशलाइजेशन is rapid if, तब रैपिड होती है if there is more humanity among the agencies of socialization. मतलब एजेंसीज को इन्वॉल्व तो करेंगे इस क्वेश्चन में, अब भी आप चाहें तो बदल सकते हैं थोड़ा सा, ठीक है जी। चलिए जी, अच्छा टेंशन बिल्कुल नहीं लेना, राम जी ने बोल दिया तो भाई सबने बोल दिया है ना। चलिए जी, thank you so much जी, बिल्कुल बिल्कुल ए होना चाहिए, ए भी देख लेते भाई। देखो एजेंसीज का नाम लिया तो एजेंसीज होनी चाहिए ना, देख लेते।
Rapidly when if the agencies of socialization are more unanimous, uh, sorry unanimous in their ideas and skills. समाजीकरण तेजी से होता है यदि समाजीकरण एजेंसियां अपने विचार और कौशल में अधिक एकमत हों, है ना, मतलब सभी एक सोच के चले तो बात तो सही जम रही है। और भी देख लेते हैं। Socialization takes place through direct instruction नहीं, स्कूल नहीं। Socialization inculcates basic discipline to control his impulses. A जो है बिल्कुल सही है भाई, यहाँ पे आंसर बिल्कुल ठीक बात है। क्या socialization takes place rapidly if the agencies of socialization, जो अलग अलग एजेंसी जैसे स्कूल है, घर है, लाइब्रेरी है, हॉस्पिटल है, ठीक है, प्राइमरी सेकेंडरी जो एजेंसीज होती हैं, ठीक है, या एक्टिव और पैसिव एजेंसीज, ठीक है, तो भाई जो ये अलग अलग है, आर मोर अनएनिमस, यूनैनिमस होना चाहिए था, है ना, यूनैनिमस होना चाहिए था, ये मैं हटा देता हूं भाई, यूनैनिमस जो भी है, जो भी है ना, एकमत हो, ठीक है, in their ideas and skills, ये मैं हटा नहीं रहा हूं भाई, ठीक है, ये ठीक लिखा है, आ, ऐसे कर दो, ठीक है भाई, मतलब एक मत हो, मतलब सभी का यदि एक ही लक्ष्य है कि भाई बच्चे को हमें पर्टिक मतलब एक परफेक्ट जो है समाजीकरण करना है, सबका अगर एक ही मत हो, एक ही लक्ष्य हो तो बेस्ट है, ठीक है। और मैं कह रहा हूँ सी जो है वो बात तो सही है, लेकिन इस प्रश्न के हिसाब से ठीक नहीं है, है ना। चलिए जी, दिल्ली कैंट में नेगेटिव मार्किंग होती है जी, बिल्कुल होती है, ठीक है, पॉइंट थ्री थ्री मार्क्स की नेगेटिव मार्किंग होगी, डी ट्रिपल एस बी से भी ज़्यादा, तो और सोच समझ के निशान लगाना आपकी बार। अच्छा, यूनैनिमस मीन्स हाँ कंसेंसस, एकमत सोच, बिल्कुल हाँ वही बात है, ठीक है, ठीक है, मुझे थोड़ा सा स्पेलिंग का गड़बड़ लग रहा था इसलिए मैं अटका हुआ था, हाँ यूनैनिमस होता है, ठीक है। आ, उसके बाद में भाई क्या है भाई, अच्छा चलो ठीक है, आंसर देंगे इसका क्या उद्देश्य है, फटाफट से आंसर दे दो भाई, क्या होने वाला है, शाबाश शाबाश शाबाश, आंसर क्या होने वाला है भाई। चलो भाई, अरुण सिंह ए कह रहे हैं, चंचल चौहान सी कह रहे हैं, शारदा सोलंकी भी सी कह रहे हैं, मोना जी भी सी कह रहे हैं, एंड सत्यम भी सी कह रहे हैं, and E Anita Rani C and Parvati Solanki C, holistic, अरे वाह गजब कर दिया ये तो, ठीक है जी, आंसर सी ही तो है भाई, समग्र विकास तो करेंगे ना, होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए तो हमारा चलाया जाता है E C C E, early childhood care and education, किस लिए, जो आंगनबाड़ी वाले जो होते हैं किस लिए होते हैं, ताकि बच्चे का समग्र विकास हो पाए, होलिस्टिक डेवलपमेंट हो पाए, केवल हेल्थ की बात नहीं होगी यहाँ पर, एजुकेशन तो होती ही नहीं है छोटे बच्चों की, कहाँ एजुकेशन, और कल्चर डेवलपमेंट तो घर पे होती है, ई सी सी क्या करेगा उसमें, ठीक है, तो वही होलिस्टिक डेवलपमेंट बिल्कुल सही बात है, ठीक है। चलिए जी, एज क्राइटेरिया मैट नहीं हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है जी, ठीक है जी। हाँ 360 डिग्री बिल्कुल सही बात है। चलिए बबीता राठी जी, बबीता राठी फ्रॉम कुरुक्षेत्रा जी को गुड इवनिंग। चलिए आंसर देंगे भाई, क्या आ रहा है भाई? सुमन सिरोही बी कह रहे हैं, ये नीता रानी बी कह रहे हैं, Satyam B and Sharda Solanki B, Kirti Singh B, very good, शाबाश शाबाश शाबाश। पूनम यादव भी बी कह रहे हैं, चंचल चौहान भी बी कह रहे हैं। चा-, अच्छा चार्ल्स बेबेज वाला क्वेश्चन था क्या? अरे ये तो हलवा क्वेश्चन है, ये तो सभी को पता है फादर ऑफ कंप्यूटर कौन है, चार्ल्स बेबेज है। अरे बताओ, ऐसी ऐसी बातें आपसे पूछ रहे हैं, है ना। आंसर दे दो इसका जल्दी से, क्या होगा? एनएलएम का मेन मिशन क्या था? शाबाश, मेन एम क्या था, जल्दी से बता दो। मार्क जुकरबर्ग, चलो अच्छा मेटा के, ठीक बात। अब बता दो इसका क्या होगा। हाँ Facebook के, चलिए जी बिल्कुल रहेगा, बिल्कुल रहेगा। उसमें एज क्राइटेरिया जो है मेघा जी मैंने बनाई हुई है, कंप्लीट वीडियो बनाई गई है, बनाई हुई है, आप उसको देखना, बड़ी मज़ेदार है। 37 भी है उसमें, हाँ वो अलग-अलग उसके हिसाब से, पोस्ट के हिसाब से आप वो देख लेना एक बार, ठीक है। कोई इशू नहीं है, अभी तो बहुत टाइम है। हाँ बस तैयारी मत छोड़ना, तैयारी छोड़ना सबसे गलत हो जाता है, है ना। ये वैसा ही हो जाएगा कि भाई खरगोश जो है वो भाग रहा था, भागते भागते सो गया, है ना, तो फिर कछुए जीत जाते हैं। अदरवाइज अगर धीरे धीरे भी चलते रहोगे ना तो रेस आप ही जीतने वाले हो, ठीक है। आंसर क्या है इसका? बी कह रहे हैं आप, अरे बी कह रहे हो, ऐसा ना करो मेरे साथ। राम जी ए कह रहे हैं एंड मोना जी भी ए कह रहे हैं। सर ए और बी में कंफ्यूज हूँ, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना भाई, इसको उठा लो, तेरह, सॉरी पंद्रह से पैंतीस वर्ष हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल पैंतालीस बिल्कुल भी नहीं है, समझो इस बात को, पैंतीस है, ठीक है। और ये मैं बता भी चुका हूँ, ये समझा भी चुका हूँ, ठीक है। <coughs> ओके चलिए जी, समथिंग अर्जेंट केम अप, मुझे फिर से ही दिखाई दिया मेकअप, है ना। तो मतलब भाई क्या बताऊँ मैं, आज मैं थोड़ा सा अपने आप को देख रहा हूँ ना, मुझे अजीब सा लग रहा है कि यार मैं ऐसा ही हूँ, ठीक है। <laughs> तो भाई 15 से 45 नहीं है, 15 से 35 है। मैं बता चुका हूँ कि भाई हमारे देश में क्या माना जाता है, भाई 35 वर्ष से जो कम आयु के हैं वो क्या होते हैं, उनको कहा जाता है यंग, ठीक है जी, उन्हीं को यंग कहा जाता है, हालांकि मतलब जवान कहा जाता है। हाँ आप सेना में हो तो आप सारी ज़िंदगी जवान ही है, ठीक है। तो यहाँ तक का जो टारगेट है वो लिया गया था किसमें, एनएलएम में, ठीक है। चलिए शाबाश शाबाश शाबाश, आंसर क्या होगा यहां पर?
पता नहीं क्या हो रखा है, जल्दी से बता दो। आज मुझे लग रहा है कि लाइट वाइट सही नहीं पड़ रही, उससे फिर माइंड है ना मेरा वो जा रहा है कि भाई ये तो यार कैसे करा रहा हूँ। Coming exam and age criteria, उसको किस नेम से सर्च करें? उसको आप सर्च करेंगे जो हमारा चैनल है राइस स्मार्ट, ठीक है जी, उसमें आप जाएंगे। उसके बाद में आप पाएंगे वहाँ पर जब आप मेन पेज पे जाएंगे तो होम लिखा होगा, होम के बराबर में लिखा होगा वीडियोस, ठीक है जी। वीडियोस पर जाएंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको दिख जाएगा, और वैसे भी आप सर्च करेंगे तो आपको दिख जाएगा एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल्स के नाम से। ई एम आर एस भी है, यदि आप हमारे वाले पेज पे यदि करेंगे तो आपको तुरंत मिल जाएगा ई एम आर एस के नाम से, ठीक है जी, कोई बड़ी बात नहीं, ठीक है। चलिए आंसर क्या आ रहा है? सी आ रहा है क्या? Which of the following statement is appropriate for principle of activity centred curriculum? अरे बड़ा आसान प्रश्न दे दिया ये तो, ठीक है। आंसर भाई सी है, बिल्कुल ठीक, ठीक है। The pupils are actively engaged in the process of learning and gain knowledge as a result of purposeful activity. जी हाँ, उनसे कोई पर्पसफुल एक्टिविटी करवाएंगे और करते करते वो सीख जाएंगे, सिंपल सी बात है। चलिए जल्दी से बता दो इसका आंसर क्या होने वाला है। किस निर्धारक द्वारा आदर्शवाद को शामिल किया गया है? जल्दी से बता दो फटाक फटाक से आंसर। E M R S all वाले स्कूल है क्या? ए ऑल वाले मतलब ये समझ में नहीं आया, ऑल वाले समझ में नहीं आया, ठीक है, जल्दी से बता दो क्या होगा आंसर। बी बी आ रहा है भाई, B B B C B आ गया एक, चंचल चौहान सी कह रहे हैं भाई, बाकी सभी B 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 B. बिल्कुल ठीक बात है भाई, दर्शन ही तो है ये, फिलोसफी है ना, जो आइडियलिज्म है वो तो एक फिलोसफी है, साइकोलॉजी थोड़ी है वो। आइडियलिज्म का फिलोसफी का मतलब क्या, जो हमें एक दर्शन दिखाए, मतलब एक जो हमारा एक विजन बनाए कि हमारा एक फाइनल लक्ष्य क्या है, अब वहां तक पहुंचना कैसे है, वो हमें साइकोलॉजी बताएगी, ठीक है। तो भाई आंसर तो बी है, ठीक है जी, आंसर बी है। हमने ये किसमें पढ़ा था? स्कूल्स ऑफ फिलोसफी में पढ़ा था, या एजुकेशनल फिलोसफी में पढ़ते हैं हम किसको, आइडियलिज्म को, नेचुरलिज्म को, है ना। चलिए शाबाश, हाँ बिल्कुल ऑल ऑल इंडिया के अंतर्गत आते हैं, और ये अपने आप में एक मतलब ऑटोनोमस बॉडी है, ठीक है। ये कोई मतलब और कोई बोर्ड कंडक्ट नहीं करेगा, अपने आप ही करते हैं ये, ठीक है। चलिए शाबाश शाबाश शाबाश। आंसर क्या होगा इसका? World conference on special needs education access and quality, क्या होगा आंसर? हाँ बिल्कुल ऑल इंडिया के अंतर्गत आते हैं भाई ये, बिल्कुल सही बात है भाई, कोई ऑफलाइन कोचिंग नहीं है, ठीक है। अभी आप इसका आंसर दे दो जल्दी से, हम केवल हवा में हैं, मतलब ऑन एयर, ठीक है, उसके द्वारा ही हम आप तक पहुंच पा रहे हैं, ठीक है। तो अभी जो है ऑफलाइन नहीं, केवल ऑनलाइन। ऑफलाइन होता तो फिर भाई सीमित क्षेत्र में होता, ऑनलाइन है तो आप देखिए आप कितनी दूर दूर से जो है हमें देख पा रहे हैं, है ना। चलिए, ये पढ़ा तो था पर याद नहीं आ रहा। चलो जी, A I think, I think B. अच्छा, पीआरटी के लिए तो नहीं है सर जी, पीआरटी के लिए ही है सर जी, ठीक है। अच्छा वो ईएमआरएस कह रहे हैं आप, पीआरटी के लिए नहीं। हाँ ईएमआरएस पीआरटी के लिए नहीं है, ये बात तो है, ठीक है। मैंने सोचा क्वेश्चन की बात कर रहे हो। चलो जी, ए ए कह रहे हैं और भाई डी भी कह रहे हैं और राम जी भी, अच्छा राम जी डी कह रहे हैं, बाकी सभी। अब जब भाई जो राम जी ने बोल दिया ना, अब उससे तो अलग भाई जा ही नहीं सकते, है ना। तो भाई आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी है, एकदम सही, ठीक है जी। ये जो है क्या है भाई, सलामांका स्पेन 1994, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एक बात बता रहा हूँ भाई, थोड़ा सा समझ लेना, थोड़ा सा रिलेट भी कर लेना, ठीक है। हमने एक पढ़ा था भाई ई एफ ए, मतलब एजुकेशन फॉर ऑल, ठीक है। तो हुई थी एक जोमटिन कॉन्फ्रेंस हुई थी, याद है ना आपको, जोमटिन कॉन्फ्रेंस हुई थी, कब हुई थी? 1990 में हुई थी, ठीक है। इसमें बात की गई थी एजुकेशन फॉर ऑल की, थोड़ा सा रिलेट कर लेना, ठीक है। ये तो आपको याद है, दो तीन बार हम इसके बारे में बात कर चुके हैं। अब यहीं से थोड़ा समझ लेना कि भाई वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस, एक फिर और कॉन्फ्रेंस होती है ऑन स्पेशल नीड्स एजुकेशन, है ना, मतलब जो स्पेशल चिल्ड्रन है उनके लिए। अब यहां से थोड़ा रिलेट कर लेना कि भाई एस से स्पेशल, एस से सलामांका और एस से स्पेन, ठीक है। और हुई थी चार साल के बाद, जैसे वर्ल्ड कप होता है, ठीक है। तो एक को याद कर लोगे दूसरा हो ही जाएगा, ठीक है। आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी एकदम सही है यहाँ पे, ठीक है। चलिए याद रह जाएगा। चलिए आयशा सिद्दीकी जी आपको हेलो, कैसे हैं आप? चलिए जल्दी से दे दो आंसर, क्या है अवधि? और यदि पिछले वाला याद रह जाए तो वो भी एक बार बता देना भाई, याद रह भी जाएगा नहीं रह जाएगा। वो ग्लव्स जो होते हैं ना आपके पास लाल पीले, वो दिखा देना एक बार।
शाबाश, क्या रहने वाला है आंसर? डी, डी। चलो जी, वेरी गुड भाई। चंचल चौहान सी कह रहे हैं भाई, Asha Siddiqui C and Jyoti Panchal D and Chanchal Chauhan C, very good, शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड। क्या होगा आंसर? इतना अटक गए, इतना बड़ा तो भारी प्रश्न भी नहीं था। What is the span of elementary education? Elementary education, Sharda Solanki भी सी कह रहे हैं, निशा राघव भी सी कह रहे हैं, सुमन सिरोही ए कह रहे हैं, दिया डी कह रहे हैं। अरे भाई इस चीज को समझो, एलिमेंट्री एजुकेशन, एलिमेंट्री एजुकेशन का मतलब होता है फर्स्ट टू एट्थ, नहीं होता। अरे एलिमेंट्री एजुकेशन की बात ही तो करता है आरटीई। आरटीई क्या कहता है भाई? 6 से 14 वर्ष तक फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन देनी है। और 6 से 14 कितने होते हैं भाई? 8 ही साल में तो होते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या होगा? डी नहीं होगा, नहीं होगा। सोचो, एलिमेंट्री एजुकेशन प्रारंभिक शिक्षा की बात है, ये प्राथमिक शिक्षा नहीं है। प्राथमिक शिक्षा 5 साल है, मुझे ही पता है, ठीक है, लेकिन प्रारंभिक शिक्षा की बात है, ये एलिमेंट्री एजुकेशन है, प्राइमरी एजुकेशन नहीं है। समझ रहे हो ना? थोड़ा सा रिलेट कर लेना इसके साथ तो चीज़ें ज़्यादा याद रह जाएंगी। आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा। 10 नहीं है, 10वीं तक अनिवार्य नहीं है, 8वीं तक अनिवार्य है, है ना। 6 से 14 है, 6 से 16 नहीं है बिल्कुल भी। ओके, क्लियर है ये बात, है ना? जिसको भी कंफ्यूजन था, अगर क्लियर है तो एक बार बता देना भाई, फिर आगे चलते हैं, फटाफट से देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है भाई? आ, शाबाश शाबाश, किसके द्वारा दी गई है यह परिभाषा? जल्दी से बता दो आंसर मुझे, जल्दी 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 से। वैसे वही बात है भाई, एट प्लस टू नहीं, एट प्लस टू नहीं भाई, एलिमेंट्री एजुकेशन जो होता है उसको हम 8वीं तक ही कहते हैं, है ना। जो 10th तक हो जाती है फिर वो सेकेंडरी हो जाती है, फिर आगे सीनियर सेकेंडरी हो जाती है, ठीक है। आ, जितनी भी क्लासेज अब तक हुई है उसके <laughs> अलग से प्लेलिस्ट बनवा दीजिए। देखिए ऐसा है आयशा जी, इस बात को आप समझिए कि जो हमारी कैंटोनमेंट का जो निकलेगा ना जिस टाइम पे, मतलब जो ये है एग्जाम जो होना है, हम उसी के हिसाब से, देखिए कैंटोनमेंट का अपना कोई सिलेबस नहीं दिया गया है, ठीक है। अब आपने ये देखा कि हमने जो क्लासेज की है, हाँ प्लेलिस्ट की बात मैं आपकी मान लेता हूँ, ठीक है, उसमें जो हमारा लखनऊ कैंटोनमेंट का हुआ था, ठीक है जी, उसका हमने पेपर डिस्कस किया हुआ है ओरिजिनल पेपर लेके, ठीक है। उसके बाद में जो वाराणसी का जो कैंटोनमेंट का हुआ था वो भी हमने डिस्कस किया, वाराणसी, ठीक है जी, वो भी हमने डिस्कस किया, ठीक है। और यहाँ से हमने क्या पाया, यहाँ से हमने ये पाया कि भाई दोनों का जो एग्जाम पैटर्न था वो डिफरेंट था, वो सेम नहीं था, ना क्वेश्चन के लेवल सेम थे, ठीक है। इस चीज़ को आप भी देखना, जो बनी हुई जो वीडियोस है उसमें देख लेना, ठीक है, इसी चैनल पे आपको मिल जाएंगी। तो जो पैटर्न था वो क्या था भाई, डिफरेंट था। यहाँ तक बात आ रही समझ में आपको, ठीक है। तो अब मेरा ये मानना है कि भाई जो दिल्ली कैंटोनमेंट का जो एग्जाम होगा ना, पहली बात तो उसको आपको सभी को अप्लाई जरूर करना है, क्योंकि इस बात को याद रखना भाई कि जितनी कम वैकेंसी होती है ना उतने लगने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनको इनका पता ही नहीं चलेगा कि ऐसी भी निकलती है क्या, क्या आपको पहले पता था या नहीं पता था, वो आप देख लेना, बता देना, ठीक है। तो भाई दिल्ली कैंटोनमेंट का जो होगा ना वो पेपर का लेवल अच्छा आएगा, और क्योंकि यह है दिल्ली में, ठीक है, क्योंकि यह है दिल्ली में तो ये कहीं ना कहीं प्रभावित होगा किससे, DSSSB से जरूर प्रभावित होगा, ठीक है, क्योंकि जो इनके अंदर जो पोर्शन जो आए थे वो सेम पोर्शन तो वही थे, लेकिन वेटेज जो थी वो अलग अलग थी, ठीक है। तो इसीलिए यदि आप इसके हिसाब से तैयारी करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपकी इसकी तैयारी हो ही जाएगी, आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, ठीक है। सर वॉइस नहीं आ रही है, ऐसा कुछ है? चलो आंसर क्या आप दे रहे हैं भाई? हाँ चलो जी, आ, चलो भाई आंसर क्या आ रहा है, D D D D D D, NCF 2005 कह रहा है ऐसा नहीं भैया, इस बात को समझ लेना क्योंकि ये एक फैक्चुअल क्वेश्चन है, आप याद रखना इसके बारे में। इसके बारे में कहा था ऑप्शन नंबर ए ने, मतलब सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन ने ये बात की थी, ठीक है। सेकेंडरी एजुकेशन या माध्यमिक शिक्षा आयोग कब आया था भाई, इसको मुदालियर आयोग भी कहा जाता है, 1952-53, ठीक है। जब ये आयोग आया ना तो इसमें बात की थी किसकी, पाठ्यचर्या में, इंग्लिश में पढ़ देते हैं, Curriculum does not only include the academic subjects traditionally taught in schools but also include the totality of experience। तो ये बात की थी इन्होंने, फैक्चुअल है, याद रखना अब इसमें क्या है क्यों है ये है, ठीक है। ऑडिबल है, चलिए जी बड़ी अच्छी बात है, ठीक है। शारदा सोलंकी जी एक बार दोबारा से देखो, चलो आगे चलिए। किसे लॉन्च किया गया था भाई दिसंबर 1974 में? शाबाश शाबाश। ऐसा प्रश्न हमने किया था अभी, I think 2 या 3 दिन पहले हमने किया है यही प्रश्न, ठीक है, इससे रिलेटेड, सेम नहीं, इससे रिलेटेड किया था। आंसर चाहूंगा मैं, आप बताएंगे जल्दी से। शाबाश, क्या है आंसर आपका? 1974 में, दिसंबर 1974 में इनमें से किसको लॉन्च किया था? आंसर क्या है? अरे वाह भाई वाह भाई वाह, गजब। सभी को वॉइस आ रही है क्या? बता दो बता दो भैया, सभी को वॉइस आ रही है क्या? वैसे रजत जी कह रहे थे भाई ऑडिबल है, तो एक को आई तो मतलब भाई यहां से कनेक्शन में प्रॉब्लम नहीं है। हाँ वो एक यहां पर बैठा हुआ नहीं होना चाहिए, और जो कि रजत जी यहां पर नहीं बैठे हैं, ठीक है। तो भाई आंसर जो है वो बी बिल्कुल सही है, मैक्सिमम ने यही दिया है आंसर, मैक्सिमम क्या सभी ने यही दिया है।
ठीक है, हाँ शारदा जी आ रही है, सुमन जी भी कह रहे हैं यस शारदा, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, ये क्या है भैया? The integrated education for disabled children scheme जो है, आईईडीसी जो है वो दिसंबर 1974 में आई थी, जिसे 1994 में, जी हाँ ये प्रश्न हमने किया था, जिसे 1994 में मर्ज कर दिया गया था किसके अंदर? डीपीईपी, ठीक है जी, डिस्ट्रिक्ट प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम के अंतर्गत इसको मर्ज कर दिया गया था उन्नीस सौ चौरानवे में। ये प्रश्न हम कर चुके हैं अभी, शायद जब हमने लखनऊ कैंटोनमेंट का किया उसी में हमने इस चीज़ को डिस्कस किया था। आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी एकदम सही। ठीक है, चलिए तारे जमी पर, शाबाश, आंसर क्या होने वाला है यहां पर? आ, चलिए जी, मैथ्स केवीएस टीजीटी में क्या था? अच्छा मैथ्स केवीएस टीजीटी में क्या था? चलो जी थैंक यू सो मच. हाँ डिसलेक्सिया था ना, अरे हाँ, अरे डिसलेक्सिया तो था। ठीक है, आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल ठीक बात है, है ना, डिसलेक्सिया दिखाया गया है। ये बता दो जल्दी से, राष्ट्रीय महिला शिक्षा समिति <coughs> 1958 को क्या कहा जाता है? मैंने तो ये मूवी देखी ही नहीं, देख लो अच्छी मूवी है भाई, बीइंग ए टीचर हमें ऐसी ऐसी चीजें देखते रहना चाहिए, सही बता रहा हूँ। और अभी तो आसपास में कोई मतलब वो इतना बर्डन भी नहीं है, प्रेशर भी नहीं है, देख डालो। ठीक है, राष्ट्रीय महिला शिक्षा समिति मतलब national committee on women education, क्या कहेंगे इसको? पूनम यादव बी कह रहे हैं एंड मोना जी डी कह रहे हैं, Chanchal Chauhan D and Ayesha Siddiqui भी D and Jyoti Panchal D and Rajat Kundri भी डी, सॉरी ए कह रहे हैं and Megha Gupta D and Suman Sirohi D and Sharda Solanki D and शाबाश शाबाश प्रदीप शुक्ला जी आ, क्या कह रहे हैं भाई? सर डीएसएसबी का कब तक आ सकता है प्लीज़ सर? सर डीएसएसबी का बहुत जल्दी आएगा, आप देखते जाना, ठीक है, टाइम नहीं लगेगा। हाँ ये ज़रूर है कि आप तैयारी ज़रूर करते रहें, क्योंकि हमारा ये जो है ना कि भाई हम एग्ज़ाम आने के बाद तैयारी करते हैं या नोटिफिकेशन आने के बाद करते हैं, यही सबसे बड़ी गलती है। आप खुद समझिए कि केवीएस जब आया है उससे यदि आप एक साल पहले से तैयारी कर रहे होते केवीएस की ही, तो आज बात कुछ और होती या नहीं होती, है ना। तो इस चीज़ को थोड़ा सा समझ के चलिए। हालांकि अभी भी बात कुछ और हो सकती है, है ना, मतलब कुछ पॉजिटिव रिजल्ट आ सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन एक साल पहले होते तो आप हंड्रेड परसेंट अलग होते, ठीक है। हाँ बिल्कुल सही बात है भाई, यशपाल समिति बिल्कुल भी नहीं है, आंसर इसका है भैया दुर्गाबाई देशमुख समिति, डी जो है एकदम सही है आंसर यहाँ पर, ठीक है। 1958 में क्या आया था? National committee on women education. थोड़ा सा ऐसे भी रिलेट कर सकते हो भाई, वीमेन एजुकेशन की बात कौन करेगी, वीमेन ही तो करेगी, ठीक है, यशपाल जी थोड़े करेंगे, ठीक है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, कॉलेज भी है इनके नाम पे, बिल्कुल ठीक बात है। इसका बता दो जल्दी से क्या होगा।
चित्रों और फ्लैश कार्ड का उपयोग कर रहा है। शाबाश, क्या होगा भैया? प्रतीक शुक्ला जी, जीएस और जीके का मुझे सच बता रहा हूँ दोनों का जी निकला पड़ा है, मतलब जी मुझे पता ही नहीं है, है ना, लिटरली मैं कह रहा हूँ। बाकी आप जीएस जीके की यहाँ पे क्लासेज लगते हैं, आप उनको लग, लगाइए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, लेकिन मुझे लिटरली नो आइडिया। बाकी ये है कि आप जितना ज़्यादा जीएस करेंगे, मतलब करंट अफेयर्स जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए ज़्यादा अच्छा है, है ना। जो एनालिसिस जो किए जाते हैं ना उसमें ये मान के चलिए कि चार से पाँच क्वेश्चन जो है, मैं डी ट्रिपल एस बी की बात कर रहा हूँ, चार से पाँच क्वेश्चन जो हैं वो आपके करंट अफेयर्स से आ जाते हैं आउट ऑफ ट्वेंटी, ठीक है, जो मैटर करते हैं बहुत ज़्यादा। आंसर दे दो भाई, क्या होगा इसका? शबाज जी, सुमित सिरोही डी कह रहे हैं, Megha Gupta C and Poonam Yadav C and Sharda ji भी सी कह रहे हैं। शाबाश शाबाश शाबाश। वर्ड मेथड कह रहे हैं, नहीं देखो अब इस चीज़ को समझ लेना भाई, थोड़ा समझ लेना, ठीक है। इसको कहा जाता है सेंटेंस मेथड। आंसर जो है वो ए है। प्रश्न को पढ़ो, आपको समझ में आ जाएगा क्या है। शिक्षक प्रेरित करने के लिए चित्रों और फ्लैश कार्ड का उपयोग करता है, छात्रों को दिखाया और पंक्तियों को पढ़ा, शब्द को नहीं पढ़ा भाई प्लीज, पंक्तियों को पढ़ा। वो पूरी पंक्ति पढ़ के सुना रहा है। हो सकता है भाई एक चित्र हो, उसके ऊपर कोई पोएम लिखी है या कुछ लाइन लिखी है, वो पढ़ के दिखा रहे हैं, है ना, या कोई फ्लैश कार्ड है उसको उठाया दिखाया, है ना, फिर पढ़ के बता रहे हैं, ठीक है। तो ये जो विधि होगी इसमें वाक्य पढ़ रहे हैं भैया, इस चीज़ को समझो, है ना, ये पूरा वाक्य पूरा सेंटेंस पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो आंसर क्या है यहाँ पर? ऑप्शन नंबर ए है। वर्ड तब होता जब वो वर्ड की पहचान करवा रहे होते, ठीक है। तो वर्ड नहीं है, सेंटेंस है, क्योंकि वो पढ़ रहे हैं। रीड द लाइंस, आप भी रीड द लाइंस करोगे ना तो आप यहां तक पहुंच जाओगे पक्का, ठीक है। आप इस लाइन को रीड करो, आप समझ जाओगे कि कहना क्या चाहते हैं, ठीक है। जोर से बोलो जय माता की। चलो जी, बड़ी अच्छी बात है। अरे फ्लैश कार्ड वो होता है भाई, छोटे छोटे हम कार्ड बना लेते हैं, उन पे कुछ लिख के वो बना के और उनको हम फ्लैश करते हैं। फ्लैश करना मतलब ये दिखाते हैं, है ना, दिखाया, अगला कार्ड उठा के फिर वो दिखाया, फिर अगला कार्ड उठा के दिखाया, है ना। तो ऐसे ऐसे दिखा सकते हैं ना, तो उनको फ्लैश कार्ड बोलते हैं, ठीक है। तो वाक्य विधि होगी वो, शब्द विधि नहीं होगी। आंसर देंगे आप फटाफट से। शाबाश शाबाश शाबाश। आंसर शारदा सोलंकी जी एकदम से। अच्छा मैं जोर से बोलूं, आप ये कहना चाह रहे हैं क्या भाई? क्यों आप अभी कल ही कोई, कल या परसों शायद कोई कमेंट कर रहा था कि मेरी आवाज़ बहुत तेज़ है, है ना। वैसे लिटरली मेरी आवाज़ तेज़ है, मुझे भी ऐसा लगता है माइक लगाने के बाद में आप थोड़ी सी कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। कुछ भारी भी कुछ ज़्यादा ही लगती है मुझे तो। आंसर क्या आ रहा है भाई? डी बी ए डी। अरे वाह, गजब कर दिया, शाबाश शाबाश शाबाश। यहाँ पर जिसने सबसे पहले सही आंसर दे, देगा ना, जो भी या दिया है, उसका मैं नाम लिखूंगा, क्योंकि आप अभी जो है ना आप थोड़े से उलझे हुए हैं, ठीक है। वेरी गुड वेरी गुड। अभी तक भाई जो सही जो आंसर आया ना वो दो जन का आया है। एक तो आया भाई पूनम यादव का पहले जो आया है, ठीक है जी, और दूसरा आया भाई सुमन जी का, ठीक है। इनका आंसर सही है। आंसर यहाँ पर भैया ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है। अब एक बार दोबारा देखो, छात्रों के लिए प्रभावी कंप्यूटर प्रोग्राम कौन सा होगा जिसमें स्पष्ट निर्देश हो, साफ साफ हो कि भाई ये करोगे तो ये होगा, यहां पर जाओगे तो फिर ये मिलेगा। स्पष्ट निर्देश हो तो वो ज़्यादा प्रभावी होगा, या एनिमेशन, ऑडियो, ये प्रभावी तो होंगे, लेकिन ज़्यादा प्रभावी कौन सा होगा जिसको आपको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है, ठीक है। आपको प्रोग्राम का पता ही नहीं चल रहा, आप खोल कुछ रहे हो, खुल कुछ और जा रहा है, आपको पता ही नहीं चल रहा है। स्पष्ट निर्देश यदि होंगे तो वो ज़्यादा प्रभावी नहीं होगा। क्या कहते हो? ए आंसर सही है भाई, ठीक है, क्लैरिटी होनी चाहिए। चलिए जी, ठीक है जी, बताएंगे जी। अब यहां पर क्या है, मॉडलिंग लैंग्वेज की बात आ गई भाई, मॉडलिंग भाषा। शाबाश, आंसर। अरे मुझे टाइम का पता नहीं चलता, मैं सोचता हूँ एक घंटे से ज़्यादा क्लास करनी नहीं है, मुझे पता नहीं चलता एक घंटा हो कब जाता है। जल्दी से आंसर दो, फिर इसको ख़त्म करते हैं आज क्लास को। जल्दी से जल्दी से जल्दी से। मॉडलिंग लैंग्वेज क्या होता है? अरे ये तो आसान क्वेश्चन है भाई, डी बिल्कुल सही बात है, ठीक है जी, आपने मैक्सिमम ने डी ही दिया है, ठीक है। क्या है भाई, adult should use language. Modelling का मतलब ये है कि भाई मॉडल है ना, जैसे कोई मॉडल होता है फिर उसको देखकर हम उसको फॉलो करते हैं, वैसी कुछ बात चल रही है, है ना। Adult should use language that include rich vocabulary, abstract words and concepts and variety of grammatical form. और यदि अडल्ट्स ऐसे यूज करेंगे तो धीरे धीरे बच्चा भी उनके अकॉर्डिंग यूज करेगा, मॉडलिंग लैंग्वेज हो गई, है ना। डी इज राइट वन, बिल्कुल सही बात है भाई आप सभी की, ठीक है। अरे ये तो वैसे भी लास्ट ही क्वेश्चन था, तो भाई आज की जो क्लास है ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। और यदि आपको लगता है कि भाई हमें जो है क्वेश्चंस जो है वो रेगुलर करते रहने चाहिए ताकि हमारी जो एक तैयारी है वो बनी रहे, भले ही हम कुछ देर के लिए जुड़े, लेकिन उसमें क्या हो कि हमारी जो एक कंटिन्यूटी है वो बनी रहेगी। तो जैसे ही कोई एग्जाम आएगा जो कि आने वाले हैं, मैं आपको श्योर कर रहा हूँ कि भाई अगर आपने डट के इस साल तैयारी की तो आपकी जॉब कहीं नहीं जाने वाली है। और इसके तो आए हुए हैं, दिल्ली कैंटोनमेंट के तो है ही, ठीक है। तो भाई बिल्कुल भी सोचने की, घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपको लगता है कि कंटिन्यू करना है तो आप बताइए, हम ऐसे कंटिन्यू करते चलेंगे, ठीक है। तो जल्दी ही मिलते हैं ठीक है, एक नई क्लास के साथ। तब तक के लिए thank you so much, have a nice day and bye bye.